हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का Dream Classes में स्वागत है। मैं RAHUL सर आप सभी बच्चों को, सभी विद्यार्थियों को Dream Classes पे तहे दिल से स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको पता है कि इस बार का पैटर्न पूरा चेंज हो गया है, सिलेबस पूरा चेंज हो गया है और जैसा कि हमें पता है कि इस बार OBJECTIVE की संख्या बढ़ा दी गई है, तो ऐसे वक्त में OBJECTIVE की स्पेशल क्लासेस लगवानी अनिवार्य थी। इसलिए आज से हम आपके लिए 200 OBJECTIVE QUESTIONS लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ PHYSICS में, हर एक सब्जेक्ट में दो दो सौ OBJECTIVE QUESTIONS। और अगर इन 200 OBJECTIVE QUESTIONS को आप कवर कर लेते हैं तो उम्मीद रखिए कि 50 क्वेश्चन आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने की बिल्कुल संभावना है। अप्रॉक्स 40 टू 50 क्वेश्चंस एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। एक बार लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। और आज के क्लास को शुरू से करने से पहले हमारा जो लक्ष्य है वो है टेन के, टेन के यानी टेन के लाइक, यानी हम इस वीडियो पर दस हज़ार लाइक देखना चाहते हैं। अगर ये टेन के लाइक पूरा होगा तो अगली क्लास तुरंत करवा दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज आपका क्लास ट्वेल्थ PHYSICS OBJECTIVE का लाइव टेस्ट होने वाला है। टॉप 200 OBJECTIVE जो पिछले वर्षों में काफ़ी बार पूछे गए हैं, यानी ये जितने भी ये 200 OBJECTIVE जो होंगे वो सभी एका पर एक होंगे और मोर देन मोर इम्पॉर्टेंट होगा। चलिए स्क्रीन पे दिख रहा है, मैं ये देख पा रहा हूँ कि बच्चे ऑलरेडी आंसर देना शुरू भी कर दिए। मैंने टेस्ट को शुरू भी नहीं किया बट बच्चों ने आंसर देना शुरू कर दिया। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है और मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ गए हैं और बहुत ही मज़ा आ रहा है। मुझे पता है कि ये जो दस हज़ार लाइक है ये आप आज पूरा कर दीजिएगा। बस कुछ नहीं चाहिए, इस वीडियो पर दस हज़ार लाइक चाहिए। जितना जल्दी ये दस हज़ार लाइक आप पूरा करोगे, अगली वीडियो अगली क्लास हम लगवाएंगे। और कितने OBJECTIVE QUESTIONS की, 200 OBJECTIVE QUESTION का ये सीरीज है और 40 टू 50 आने की पूरी पूरी गारंटी हमारी है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, ब्रूस्टर का नियम, ब्रूस्टर लॉ क्या है? जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि ये 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। चार विकल्प आपके स्क्रीन पर भी है। पहला विकल्प mu is equal to sine I P. देखिए दूसरा और तीसरा पे फोकस नहीं करना है, पहले पहले पे क्वेश्चन पे ध्यान दो। ब्रूस्टर का नियम क्या है? जो बच्चे अभी इस लाइफ में इस क्लास में जुड़े हुए हैं वो सिर्फ और सिर्फ पहले वाले क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए कि ब्रूस्टर का नियम क्या है। Mu is equal to sine P, cos P, tan P और mu is equal to tan square I P. ठीक है, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, चयन करना है किसी एक विकल्प का, किसी एक विकल्प का। और मैं देख पा रहा हूँ कि मोर देन मोर 80 टू 90 परसेंट बच्चे किस ओर जा रहे हैं, किस ओर जा रहे हैं? बिल्कुल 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 बिल्कुल, ये जो आपका आंसर आ रहा है वो 80 टू 90 परसेंट बच्चे कर रहे हैं कि सर ब्रूस्टर का नियम mu is equal to tan I P होता है। बिल्कुल राइट आंसर। ब्रूस्टर का जो नियम है, ब्रूस्टर का जो लॉ है वो हमारा म्यू, ये म्यू का ऑप्शन है जी, म्यू का ये सिंबल है, इसको हम क्या कहेंगे, म्यू, ऐसे रहेगा थोड़ा सा, mu is equal to tan I P. पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ये प्रश्न पूछा गया, कब पूछा गया? 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। दूसरा आपके फ़ोन के स्क्रीन पर दूसरा क्वेश्चन है कि प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति पुष्टि करती है। ये 2015 और 2017 दोनों बार पूछा गया क्वेश्चन है जी। 2015 और 2017 कि प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति पुष्टि करता है किस चीज़ का, किस चीज़ का? व्यतिकरण का, परावर्तन का, ध्रुवण का और वर्ण विक्षेपण का। चार विकल्प आपके स्क्रीन पर शो कर रहा है, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर शो कर रहा है। किसी एक विकल्प का चयन करना है कि कौन सा विकल्प आपके लिए सही होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन हमने आपके लिए रखा है। क्वेश्चन है कि प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति, अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति पुष्टि करता है किसका? ये 2015 और 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। जल्दी से इसके आंसर दीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्रकाश के जी मैं देख पा रहा हूँ बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर दे दिया है। अब हम चेक करना चाहेंगे कि अगला आई मीन इसका जो आंसर है कितने बच्चों ने सही दिया है। तो प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति जो है वो ध्रुवण की पुष्टि करती है 2015 और 2017। मैंने बोला कि ये जो 200 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसमें 60 टू 70 परसेंट क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर्स पूछे गए क्वेश्चनों में से एक है। ठीक है, क्लियर है? बिल्कुल क्लियर होगा, आप सभी को समझ में आ रहा है। प्रकाश की अनुप्रस्थ तरंग प्रकृति पुष्टि करता है ध्रुवण को। तीसरा क्वेश्चन, बहुत अच्छा, अच्छी, अच्छा खासा भीड़ है, अच्छी खासे, अच्छे खासे लोग हैं आज के इस लाइव क्लास में, बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं। अच्छा बच्चों, जैसा आपको पता है कि हमारा एक ऐप है जिस पर अगले वर्ष के लिए बैच स्टार्ट हो गया है। अगर आपका कोई भाई बहन है तो आप उन्हें बोल सकते हैं वहाँ पर जाने के लिए। तीसरा क्वेश्चन, एक पतले फिल्म के रंग का कारण क्या है? हाँ, ऐप का नाम Dream Classes, जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है। ब्राउन कलर का लोगो होगा, प्ले स्टोर में सर्च करके इंस्टॉल कर लीजिए। स्टोर पे जाइए, सबसे ऊपर आपको कोर्स दिखेगा, कोर्स का सब्सक्रिप्शन लीजिए। यही हेल्पलाइन नंबर आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। ठीक है, हेल्पलाइन नंबर जो इस वीडियो में मिल जाएगा, पढ़ाते पढ़ाते बीच में हम हेल्पलाइन नंबर लिख देंगे। एक पतले फिल्म के रंग का कारण क्या है? मैंने पता है ना कितने कितने लाइक का मैंने डिमांड रखा है, दस हज़ार लाइक आज की इस वीडियो में होनी चाहिए। और जितना जल्दी ये टारगेट आप पूरा करोगे, अगली क्लास उतना जल्दी होगा। आप चाहते हो ना Dream Classes पर 200 OBJECTIVE आ जाए, जिसको पढ़ के हम 40 से 45, 50 आ जाए तो और अच्छी बात है। इससे पढ़कर हम 50 नंबर ला सके, 50 OBJECTIVE QUESTION सही कर सके। कुछ नहीं करना है, बस लाइक करना है, लाइक शेयर, और अगर आप नए स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब। एक पतले फिल्म के रंग का क्या कारण है? तीसरा क्वेश्चन, चार विकल्प, सबको पता है व्यतिकरण होता है जी, व्यतिकरण होता है, क्योंकि बच्चे इतने स्मार्ट हो गए हैं, ये प्रीवियस ईयर 2015 में पूछा गया है। एक पतले फिल्म के रंग का कारण जो होगा वो क्या होगा माय डियर स्टूडेंट? व्यतिकरण होगा। छठा सवाल, आई मीन सॉरी चौथा सवाल आपके स्क्रीन पे हमने रख दिया। एक द्रव बूंदे, एक द्रव बूंद को आवेशित किया जाता है, किसके कारण? उसके अंदर प्रेशर, दाब बढ़ा जाए, बढ़ जाएगा तब। क्वेश्चन है, एक द्रव बूंद को, यदि एक द्रव बूंद को आवेशित किया जाता है तो उसके अंदर का दाब बढ़ जाता है, उसकी त्रिज्या घट जाती है, उसकी त्रिज्या अपरिवर्तित रहती है, नन ऑफ द। चार विकल्प आपके फ़ोन के स्क्रीन पर शो कर रहा है, जल्दी से बताइए कौन सा आंसर सही होगा, जल्दी से बताइए कौन सा आंसर सही होगा जी। यदि एक द्रव बूंद को आवेशित किया जाता है तो कौन सी घटना घट सकती है? क्वेश्चन नंबर चौथा, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। जिन बच्चों को, जिन बच्चों को इसका आंसर पता है वो जल्दी से इसके आंसर देंगे। और जल्दी जल्दी से देखो, ये दो साल पहले पूछा गया क्वेश्चन है, 2018 में, नीचे इधर साइड में शो कर रहा है ना आपको, ये 2018 में पूछा गया सवाल है कि यदि एक द्रव बूंद को आवेशित किया जाता है तो बिल्कुल राइट आंसर ए होगा, उसके अंदर का प्रेशर जो होता है वो बढ़ जाएगा। यदि एक द्रव बूंद को हम चार्ज करेंगे, आवेशित करेंगे, तो उसके अंदर का प्रेशर, दाब जो है वो बढ़ जाएगा। बहुत अच्छा। और मैं RAHUL सर आप सभी बच्चों को Dream Classes पे स्वागत करता हूँ, ठीक है। और एक चीज़ याद रखना, एकदम बिल्कुल आपको एक ऐसी सुविधा प्रोवाइड करें, एक ऐसा कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं जो आपके एग्जाम के लिए बेहतर साबित होगा। बस लाइक शेयर करते रहिए। दस हज़ार का जो टारगेट है वो आज पूरा करना है। पांचवा सवाल आपके स्क्रीन पर, मुक्त आकाश की परावैद्युता कितनी होती है? मुक्त आकाश की परावैद्युता कितनी होती है? देखो जी इस क्वेश्चन की खासियत, ये हम पहले टिक लगा देते हैं। कब पूछा गया है? 2015, पाँच साल पहले ये पूछा गया क्वेश्चन है, पाँच साल छः साल पहले। क्वेश्चन नंबर फाइव, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। मुक्त आकाश की परावैद्युता कितनी होती है? Nine into ten to the power nine. जल्दी माइक्रो फेराडे होना चाहिए, नहीं कैसे ये मीटर पर सेकेंड होना चाहिए ना, गलत लिखा हुआ है जी। चलिए क्या आंसर होना चाहिए? पांचवा नंबर क्वेश्चन, आप आंसर दो। ऑप्शन जो आंसर होना चाहिए वो बिल्कुल सही है।
चलिए राइट आंसर क्या होगा? मुक्त आकाश की परावैद्युतता मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं, बट रियल आंसर क्या होना चाहिए जल्दी जल्दी से बताइए। कितने OBJECTIVE QUESTIONS हम लेकर आएंगे? 200 OBJECTIVE QUESTIONS लेकर, लेकर आएंगे। सभी प्रीवियस ईयर्स पूछे गए OBJECTIVE QUESTIONS है और हमने स्क्रीन पे आपको थंबनेल पे ही शो कर रहा है कितने 200 में 50 आना तय, ठीक है। चलिए तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा, 8.85, ये पॉइंट है जी बीच में, 8.85 into ten to the power minus बारह, ऐसे लिखिएगा, 8.85 है ये लिखा हुआ, ठीक है। चलिए क्लियर है कॉन्सेप्ट क्लियर? हाँ ये वीवीआई क्वेश्चन है, ये वीवीआई क्वेश्चन है। यहाँ पे एक सेकेंड, हाँ आप क्वेश्चन का आंसर दो, आप क्वेश्चन का आंसर दो डियर स्टूडेंट। अभी छठे पे आना है, छठे पे आना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये आपके एग्ज़ाम के लिए। जिन बच्चों को अपने छोटे भाई बहन के लिए अगले साल की तैयारी करवानी हो वो यहाँ पे व्हाट्सअप कॉल कर सकते हैं। अगर हमारी टीम कॉल अटेंड नहीं कर पाए तो ना एकदम बिल्कुल भी ना, ना क्या उसको बोलते हैं, हम्म, इस तरह से आप बोल सकते हो, आ, बिल्कुल भी हताहत नहीं होना है, उसको क्या बोलते हैं, टेंशन नहीं लेना है, आप व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। हाँ छठा सवाल आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, छठा सवाल आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, विद्युत परिपथ की शक्ति क्या होती है। छठा सवाल आपके स्क्रीन पर कर रहा है, विद्युत परिपथ की शक्ति V into R, V square by into R, V square by R I, V square by R. और इस क्वेश्चन की खासियत ये है कि ये दो बार पूछा, पूछा जा चुका है पिछले प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन में, 2015 और 2016। बताइए जल्दी, विद्युत परिपथ की शक्ति होती है, सबको पता है। और मैं देख पा रहा हूँ जब से इस क्वेश्चन को मैंने स्क्रीन पे रखा है ना, इतना स्पीड में आंसर आ रहा है, इतना स्पीड में आंसर आ रहा है कि जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते हो। विद्युत परिपथ की शक्ति V square by R is the right answer. सात का जो करेक्ट आंसर होगा सी हमारा राइट होगा। क्लियर है? आगे बढ़े, बिल्कुल आ रहा है मज़ा, आ रहा है मज़ा बिल्कुल। ये तो बल-, बड़ा ही हल्का सवाल हमने आपके लिए रख दिया। हाँ, यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर लिखाने में बहुत आसानी होगी, आप तब तक इसका आंसर दे दो, तब तक इसके आंसर्स दे दो। 62007338। अच्छा, आपको पता है ना आपके एग्जाम्स में बहुत कम दिन बच रहे हैं। आंसर तो मैं इसका बताऊंगा। अब मैं देख पा रहा हूँ जैसे मैंने स्क्रीन पे रखा ना ये 7 नंबर क्वेश्चन, आंसर धड़ल्ले से आने लगे। मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है 62007338 5, और भी बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर है, बट मैं एक ही बच्चों को देता हूँ ताकि वो कन्फ्यूज़न में ना रहे, ठीक है।
एक चीज़ आपने देखा कि अगर आपके एग्ज़ाम्स काफ़ी नज़दीक आ गए और अगर आपको परेशानी हो रही है कि मैंने कुछ पढ़ा नहीं है, पंद्रह बीस दिन बचे हैं, एक महीने बचे, दो महीने, ऐसे होता है ना बच्चों के माइंड में आता है कि अब तो कुछ बचे ही नहीं, एक महीने दो महीने बचे, पंद्रह बीस दिन बचे हैं, दस दिन बचे, तो अब मैं ऐसा क्या करूँ, ऐसा क्या करूँ कि अच्छे मार्क्स आ जाए। तो मैं उन्हें बताना चाहता हूँ कि आप OBJECTIVE पे फोकस करो ना, क्योंकि इतने कम समय में तो वही अच्छा दिला सकता है। रंगिए और मार्क्स लीजिए। और आपको पता है इस बार OBJECTIVE की स्थिति बढ़ा दी गई है, आपके आई I mean mean, जो <clears throat> आपका जो एरिया है वो बढ़ गया OBJECTIVE का दायरा, नहीं तो आप क्यों ना करो OBJECTIVE पर फोकस करो। हमारा ऐप है Dream Classes, वहाँ पे हमारी टीम ने मॉडल सेट बना के रखा है। नाइन्टी नाइन रुपीज़ में वो मॉडल सेट है, जिसमें PHYSICS, केमिस्ट्री, बायो, मैथ सभी के तीस तीस मॉडल सेट होंगे। एक मॉडल सेट में तीस OBJECTIVE क्वेश्चन, टोटल साठ मॉडल सेट है। कितने? साठ गुने तीस करिए, अट्ठारह सौ OBJECTIVE क्वेश्चन। अच्छा फीस कितनी अट्ठारह सौ OBJECTIVE क्वेश्चन की? नाइन्टी नाइन रुपीज़। एक बच्चे ने बोला सर एक सब्जेक्ट का नाइन्टी नाइन, जी नहीं बाबू, चार सब्जेक्ट का नाइन्टी नाइन, एक सब्जेक्ट का ट्वेंटी फाइव। सर एक सब्जेक्ट में कितने मॉडल सेट होंगे? थर्टी मॉडल सेट, नहीं सॉरी फिफ्टीन मॉडल सेट होंगे, पंद्रह मॉडल सेट। एक मॉडल सेट में क्या रहेगा? तीस OBJECTIVE क्वेश्चन। दूसरे बच्चे ने पूछा सर ऑप्शन भी दीजिएगा, मैंने बोला बिल्कुल। तीसरे बच्चे ने पूछा सर ऑप्शन दे दीजिएगा आंसर, मैंने बोला वहाँ पे आंसर भी रहेगा। सर फीस क्लियर है बाबू, ninety nine rupees. WhatsApp number, helpline number ninety nine में आप चार सब्जेक्ट के मॉडल सेट को ले सकते हैं। और हाँ एक बात और, जिनको व्हाट्सएप पे चाहिए उनको इतना करना होगा, इसलिए सोच समझ के। अगर आपको ऐप के ऊपर चाहिए तो बिल्कुल इतना में ही हो जाएगा, लेकिन जिनको चाहिए कि नहीं हमको पीडीएफ निकलवानी है, फ़ोटोकॉपी करवानी है, फ़ोटोकॉपी करवा के दोस्तों को देना है, तो फिर इतना करना पड़ेगा, क्योंकि ऐप के ऊपर आप पीडीएफ निकलवा नहीं सकते हो, ये तो आपको भी पता है नहीं। और यहाँ से तो आप कुछ भी करवाओ, जब आपके व्हाट्सएप पे ही चला जाएगा। एक आध हज़ार दोस्त को शेयर कर दो, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं। और अच्छी बात है, Dream Classes का एडवर्टाइजमेंट हो जाएगा। चलिए काफ़ी बातें हो गई, मैंने अच्छी अच्छी चीज़ों चीज़ों को समझा दिया। आगे बढ़ते हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, कॉल भी कर सकते हैं, बहुत कम बिजी रह, फ्री रहती है हमारी टीम, फिर भी I will try to do. अच्छा सॉरी, नाइक्रोम विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है वह जो होता है नाइक्रोम का बना होता है। क्वेश्चन नंबर आठ, ये पूछा गया क्वेश्चन है Dream Classes के थ्रू। चौंसठ समान बूंदें प्रत्येक पाँच म्यू एफ माइक्रोफैराडे इसको कहते हैं धारिता रखते हैं। यदि ये बूंदें मिलकर एक बड़ा बूंद का निर्माण करते हैं तो बड़े बूंद की धारिता क्या होगी? क्वेश्चन नंबर आठ, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। चौंसठ समान बूंदें प्रत्येक पाँच म्यू एफ धारिता रखते हैं, यदि ये बूंदें मिलकर एक बड़ा बूंद का निर्माण करते हैं तो बड़े बूंद की धारिता कितने म्यू एफ यानी माइक्रोफैराडे के बराबर होगा? मैं देख पा रहा हूँ कि ये क्वेश्चन 2013 और 15 दो बार पूछा गया क्वेश्चन है, तो ऑब्वियसली प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस में शामिल है।
तो काफ़ी बार काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता होगा। तो ऐसे कंडीशन में हम इसका जो आंसर कहेंगे, सॉल्यूशन तो करना नहीं है क्योंकि अब डेरिवेशन करेंगे इतने छोटे स्क्रीन पर तो इट्स नॉट पॉसिबल. तो ऐसे कंडीशन में आपका जो करेक्ट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट, वो हमारा होगा ट्वेंटी माइक्रोफैराड, बीस माइक्रोफैराडे। क्लियर है? क्लियर है। आठ क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नवा क्वेश्चन आपके फ़ोन की स्क्रीन पर शो करा। इस क्वेश्चन की खासियत 2017 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया है कि चुंबकीय क्षेत्र के फ्लक्स की इकाई क्या होगी। नौवां number question, question number nine, question number nine, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। चुंबकीय क्षेत्र के फ्लक्स की इकाई क्या होगी? क्लियर है? ओके, सबको पता है चुंबकीय फ्लक्स के, चुंबकीय क्षेत्र के फ्लक्स की इकाई जो होती है वो, वो, वो वेबर होती है। चुंबकीय क्षेत्र के फ्लक्स की इकाई जो होती है वो वेबर होती है। 2017 में पूछा गया। आज की क्लास हम 10 क्वेश्चन तक रखेंगे। अगर इस वीडियो पर, इस क्लास पर दस हज़ार, मैंने जो टारगेट रखा है दस हज़ार लाइक रहा तो अगली जो क्लास होगी वो 11 नंबर से लेकर सीधे हम 50 तक चले जाएंगे। और आपको पता है कि लाइक तभी होगा जब आप वीडियो को शेयर करेंगे। वो उसको शेयर करेगा, वो उसको शेयर करेगा, करते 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 जिस टाइम ये दस हज़ार लाइक पूरा हो गया उसके आधे घंटे बाद क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर 50 तक दूसरी क्लास मैं लगवाऊंगा। ये RAHUL सर का वादा है, honour of Dream Classes RAHUL sir का वादा है कि अगर इस वीडियो पे दस हज़ार लाइक हो गया तो क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर टेन के का मतलब हुआ दस हज़ार, के का मतलब होता है हज़ार, सबको पता होना चाहिए। जैसे ही दस हज़ार लाइक, नीचे लाइक का बटन दिया हुआ है ना, आप देख सक देख सकते हो, तो तुरंत तुरंत एक से दो घंटे बाद दूसरी क्लास आ जाएगी आपको Dream Classes पे। ये हमारा वादा है। अगला क्वेश्चन, ये आखिरी क्वेश्चन है आज का, आज के लाइव क्लास का। तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है, अगर इन्हें हम श्रेणी, एक बार श्रेणी क्रम से पूछता है, एक बार समानांतर क्रम से पूछता है, ध्यान रखिएगा। तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है, इनमें इन्हें अगर श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो उसकी समतुल्य धारिता क्या होगी। इस क्वेश्चन की भी खासियत यही है कि 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। Three C, three by C, C by three और one by three C. Question number दस। चलिए, मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे हैं और मैं ये भी देख पा रहा हूँ कि नीचे लाइक का जो दायरा है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। क्राउड जो भीड़ है, लाइक करने वालों की भीड़ है, वो धीरे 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 धीरे, जैसे नहीं लावा विस्फोट करता है, ज्वालामुखी वगैरह का निर्माण होता है, वैसे हो रहा है।
उम्मीद है कि ये दस हज़ार का टारगेट है, बहुत जल्दी बच्चे छू देंगे। तभी तो वो च-, वो खुद चाहते हैं ना कि एग्ज़ाम में काफ़ी कम टाइम है और RAHUL SIR कोई रिस्क ना ले, मुझे जल्दी जल्दी वीडियो दे दे। और RAHUL SIR तभी अगली वीडियो अपलोड करेंगे जब यहाँ पे दस हज़ार लाइक पूरा होगा। तो क्यों ना शेयर कर देते हैं बहुत सारा। चलिए शेयर कर देते हैं, दोस्तों से लाइक करवा देते हैं। दस हज़ार लाइक ही तो करना है, सर ने दस हज़ार रुपया थोड़ी मांगा है हमसे, <laughs> राइट। हाँ, करेक्ट आंसर सी बाई थ्री। तो आज की ये क्लास यहीं पे हम ख़त्म करते हैं। उम्मीद है कि अगले क्लास के लिए बिल्कुल कमर कस के बंद के रहिएगा। मिलते हैं अगले स्पेशल क्लास में। Bye bye, take care. Hello my dear students, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है 200 OBJECTIVE के इस सीरीज में। आज आपका ये दूसरा क्लास है, दूसरी वीडियो है और आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 से शुरुआत करते हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास है और उम्मीद है कि मोर देन मोर स्टूडेंट्स आज के क्लास को ज्वाइन करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। और पिछले क्लास का जो फीडबैक था, पिछली जो हमारी वीडियो थी जिसमें हमने 10 OBJECTIVE QUESTIONS का सॉल्यूशन करवाया था, काफ़ी बेहतर रहा, काफ़ी अच्छा लगा आपका फीडबैक और उम्मीद है कि यही फीडबैक फिर से बच्चा यहाँ पर आप लोग रखेंगे। तो जल्दी जल्दी से लाइव आ जाइए, हमारे साथ जुड़ जाइए, आज के क्लास को अटेंड कर लीजिए और बिल्कुल जब तक क्लास ख़त्म ना हो तब तक आज के क्लास को बिल्कुल भी छोड़कर कहीं नहीं जाना है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट और स्पेशल क्लास है। क्वेश्चन नंबर 11 से आज हम लोग शुरुआत करने वाले हैं और बहुत ही मज़ा आने वाला है आज के क्लास में। ठीक है माय डियर स्टूडेंट, तो चलिए ये 10 क्वेश्चन तक ऑलरेडी हमारा हो चुका था जिसमें हमने सी बाई थ्री इसका राइट आंसर किया था। नहीं, क्वेश्चन नंबर 11 आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। ये क्वेश्चन की खासियत ये है कि ये दो बार पूछा गया है, 2009, 2016। एक बार नीचे लाइक का बटन दबा दीजिए और Dream Classes पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे ले-, रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, दबा दीजिए। अगर ऑलरेडी आपने कर दिया है तो सब्सक्राइब एक बार होता है, बार बार नहीं होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 11 आपके फ़ोन के स्क्रीन पर ये रहा कि किसी विभव मापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए, देखिए ये OBJECTIVE का जो सीरीज है ये आपके एग्जाम के लिए बहुत मदद, मददगार साबित होगा। ठीक है, तो किसी विभव मापी की सुग्राहिता को बढ़ाने के लिए क्या करना होगा? तार की लंबाई को बढ़ाना चाहिए, तार की लंबाई को घटाना चाहिए, इसकी धारा को बढ़ाना चाहिए या इसकी धारा को घटाना चाहिए। बहुत ही स्पेशल और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। उम्मीद है कि धीरे-धीरे और भी भीड़ आज के क्लास में आएगा और बहुत ही मज़ेदार क्लास है ये। ठीक है, मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ रहे हैं। उम्मीद है कि और भी भीड़ ज़्यादा होने वाली है। क्वेश्चन नंबर 11, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है, किसी एक विकल्प का चयन करना है कि कौन सा विकल्प आपके एग्ज़ाम के लिए, या सीधे-सीधे ही कहिए कि कौन सा विकल्प हमारा सही है। किसी विभव मापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए क्या करना होगा। चलिए, मैं देख पा रहा हूँ कि काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे पा रहे हैं।
काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे पा रहे हैं। चलिए, तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि किसी विभव मापी की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए क्या करना होगा? इसका जो राइट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट वो ए होगा, तार की लंबाई को बढ़ाना चाहिए। प्रीवियस ईयर 2009 और 2016 दो बार पूछा गया क्वेश्चन है और उम्मीद है कि अगर आप इस क्वेश्चन को हल्के में ना लेकर बिल्कुल सीरियस तरीके से देखें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर एक विभव मापी की सुग्राहिता को बढ़ाना है तो वैसे कंडीशन में हमें उस तार, वो जो वायर होता है उसको जो है वो तार की लंबाई को बढ़ाना चाहिए। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रखते हैं। किलोवाट घंटा, किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी 2010 और 2015, 2010 और 2015 दो बार पूछा गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किलोवाट घंटा किसका मात्रक है। आज हम काफ़ी लंबे क्लास को अटेंड करेंगे क्योंकि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ चुका है, तो हम काफ़ी लंबा क्लास करेंगे। जल्दी से आंसर दीजिएगा, किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? शक्ति का, ऊर्जा का, बल, आघूर्ण जिसको हम, हम लोग कहते हैं टार्क, और चौथा जो ऑप्शन है वो आपका नन ऑफ these. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान सवाल है और इसी कारण से इसका जो आंसर है वो काफ़ी गति में हो रहा है कि किलोवाट घंटा, किलोवाट घंटा किसका मात्रक है? जी हाँ, एनर्जी यानी ऊर्जा का मात्रक है। और ये इसमें हमने इसलिए ज़्यादा समय नहीं लिया क्योंकि ये बहुत ही आसान सवाल है। अच्छा, आप हमारे ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक डाल दिया गया है, नहीं तो आप डायरेक्टली सर्च कर लीजिए Dream Classes, ब्राउन कलर का लोगो होगा प्ले स्टोर पे। ऐप इंस्टॉल करके जो बच्चा, अगर आपका कोई भाई बहन नेक्स्ट ईयर एग्ज़ाम देगा या इस बार एग्ज़ाम देगा तो उनको कोर्स आप ज्वाइन करवा सकते हो। वहाँ पे काफ़ी सारे टीचर्स हैं, 15-20 टीचर जो अपने अपने कोर्सेज़ को हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम और सी बी एस ई सभी के टीचर्स अवेलेबल हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि एक पतले प्रिज्म जिसका अपवर्तनांक म्यू है का न्यूनतम विचलन कोण कितना होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। एक पतला प्रिज्म है जिसका अपवर्तनांक क्या है जी, म्यू, ये आपको गिवन है, उसका न्यूनतम विचलन कोण क्या होगा? One plus mu into A, mu minus one into A, mu plus one into A, mu plus one into A square. चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहे हैं। एक पतले प्रिज्म जिसका अपवर्तनांक म्यू है का न्यूनतम विचलन कोण कितना होना चाहिए। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे एकदम बिल्कुल शो कर रहा है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। एक पतले प्रिज्म जिसका अपवर्तनांक म्यू है का न्यूनतम विचलन कोण कितना होना चाहिए। बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो करा है। मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं। इस क्वेश्चन को जरा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा mu minus one into A is the right answer. Mu minus one into A is the right answer. इस क्वेश्चन का हमारा ये राइट आंसर है। Okay my dear student, question number fourteen की ओर अब, अब हम लोग एंट्री करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आपको स्क्रीन पे शो कर रहा है और वो क्वेश्चन है मृग मरीचिका। ठीक है, मृग मरीचिका का क्या कारण है? अपवर्तन और पूर्णांतरिक परावर्तन, विवर्तन, प्रकीर्णन और व्यतिकरण। क्वेश्चन नंबर चौदह, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहे हैं, जल्दी से बताइएगा। मृग मरीचिका, पूर्णांतरिक परावर्तन और अपवर्तन, ये ऑप्शन नंबर ए है। विवर्तन, प्रकीर्णन और व्यतिकरण, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। बहुत ही उम्दा सवाल है, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन में एक माना गया इसको। मृग मरीचिका, इसका रीजन बता दीजिए। अपवर्तन, पूर्णांतरिक परावर्तन, विवर्तन, प्रकीर्णन, व्यतिकरण। चौदह नंबर क्वेश्चन, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। जल्दी से किसी एक विकल्प का चयन करना है कि कौन सा विकल्प आपके लिए सही है। मृग मरीचिका का क्या कारण है, जल्दी से बताइएगा। जल्दी से बताइएगा कौन सा विकल्प आपके लिए सही होगा, कौन सा गलत होगा। मृग मरीचिका का क्या कारण है? अपवर्तन, पूर्णांतरिक परावर्तन, विवर्तन, प्रकीर्णन, व्यतिकरण। चलिए, तो इसका जो करेक्ट आंसर है, उसका जो राइट आंसर है, ये आपका ए हो जाएगा। जैसा कि बच्चे इसका आंसर दे भी रहे थे कि sir A is the right answer. अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक परावर्तन, टोटल इंटरनल, ये जो आपका चौदह नंबर क्वेश्चन है, ये आपका दोनों काम करता है, अपवर्तन भी करेगा और पूर्ण आंतरिक परिवर्तन। मृग मरीचिका का मतलब हो गया, जैसे कभी-कभी राजस्थान के जो मरुस्थल वाले क्षेत्रों में क्या होता है ना कि जैसे कहीं-कहीं आप देखोगे कि लग, लगेगा कि सामने पानी बहुत सारा है, जब आप वहाँ पर जाओगे तो कुछ नहीं होगा। तृष्णा का चिन्ह हो जाना, मतलब अप, मतलब आभास होना, लेकिन रियल में होता नहीं। जैसे अगर आप बाइक वगैरह चलाओ तो गर्मी के दिनों में ऐसा लगेगा कि रोड पे बहुत सारा पानी बिखरा हुआ है, जब हम वहाँ पे जाएँगे तो कुछ नहीं शो करता है, उसको कहते हैं मृग मरीचिका। ठीक है, हाँ, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। आ, क्या इसका आंसर होगा? कुछ थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा, हाँ, थोड़ा छोटा कर दूँ मैं इसे, काफ़ी बड़ा हो गया ये।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। दो उन तरंगों के व्यतिकरण से उत्पन्न अधिकतम परिणामी आयाम का मान होगा जिसे प्रकट किया जाता है। एक आपको वाई वन गिवन है फोर साइन डब्ल्यू टी और वाई टू है थ्री कॉस डब्ल्यू टी, इसको ओमेगा टी शायद हम कह सकते हैं। जल्दी से बताइएगा, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पर फिर भी इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी देखिए कि इसकी क्वालिटी ये है कि ये 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। हमने हर एक क्वेश्चन के बगल में लिख दिया कि कौन कब पूछा गया ताकि बच्चों को समझ में आ सके कि अच्छा ये प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चनों में शामिल था। तो दो उन तरंगों के व्यतिकरण से उत्पन्न अधिकतम परिणामी आयाम का मान होगा जिससे प्रकट किया जाता है। इस क्वेश्चन को हम ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं मानते हैं, पर फिर भी जो इसका आंसर है हम उसको टिक लगा देंगे। ये हमारा फाइव आंसर होगा, C is the right answer. Question number पंद्रह का सी हमारा राइट आंसर। ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम लोग फोकस करेंगे सिक्सटीन पे। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसको मापता है? इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन वोल्ट मापता है आवेश, विभवांतर, धारा, ऊर्जा। चलिए जल्दी जल्दी से आंसर दीजिएगा। इलेक्ट्रॉन वोल्ट मापता है आवेश को, विभवांतर को, धारा को या मीन ऊर्जा को। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, जल्दी से इसका आंसर दीजिए। तो ये उतना हाईलाइटेड, मतलब हाईलाइटेड है लेकिन उतना हार्ड क्वेश्चन नहीं है, इस कारण से इसके आंसर्स ऑलरेडी बहुत काफ़ी सेकेंड से इसका आंसर, जैसे मैंने इसको स्क्रीन पे रखा इसका आंसर आना शुरू हो गया था कि हमारा इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऊर्जा को मापता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर चलते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को माना जाता है, क्या माना गया है? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को क्या माना गया? तरंग माना गया है, कण माना गया है, ए और बी दोनों या नन ऑफ these. प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में लाइट यानी प्रकाश को माना जाता है, तरंग माना जाता है, कण माना जाता है, ए और बी दोनों या नन ऑफ these. प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को माना जाता है तरंग, कण, ए और बी दोनों, नन ऑफ these. प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को माना जाता है तरंग, कण, ए और बी दोनों, none of these. Question number seventeen, A B C D चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। तो जो राइट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट, वो आ भी रहा था बच्चों का कि सर प्रकाश एक कण है। प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को कण माना गया था। 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चनों में से एक है ये। प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या में प्रकाश को कण माना गया है।
चलिए क्वेश्चन नंबर 18 आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है और ये प्रीवियस ईयर्स 2017 में पूछा गया सवाल है। क्वेश्चन है, एक सेकेंड, ये क्वेश्चन आपका है कि उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा किसके ऊपर डिपेंड करती है, किसके ऊपर निर्भर करती है। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है तीव्रता पे, तरंग दैर्ध्य पे, ए और बी दोनों, none of these. Question number 18, चार विकल्प आपकी स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है तीव्रता पे, तरंग दैर्ध्य पे, ए और बी दोनों, या नन ऑफ these. जल्दी से बताइएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है तीव्रता पे, तरंग दैर्ध्य पे, ए और बी दोनों पे, या none of these. Question number 18, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे ऊपर शो कर रहा है। मैं देख पा रहा हूँ कि काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर देना शुरू कर दिए हैं। जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है तीव्रता पे, तरंग दैर्ध्य पे, ए और बी दोनों पे, या नन ऑफ these. चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर 18, चलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा जी। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन, ये इलेक्ट्रॉन होगा ऐसे, ठीक है। उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा निर्भर करती है तरंग दैर्ध्य पे। क्वेश्चन नंबर सत्रह अठारह जो है ये आपको 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर 19 जो आपके स्क्रीन पर शो कर रहा है, कर रहा है जब किसी वस्तु, सॉरी, जब किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान क्या होता है। अगर हम किसी वस्तु को चार्ज देते हैं, आवेशित करते हैं, तो उसका जो मास होगा, द्रव्यमान होगा, उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा। जैसा कि आपके स्क्रीन पे चार विकल्प शो कर रहा है कि बढ़ता है, घटता है, अचल रहता है, बढ़ या घट सकता है। क्वेश्चन नंबर 19, चार विकल्प। जब किसी वस्तु को, ठीक है, अगर हम आवेश देते हैं, चार्ज देते हैं, तो उसका द्रव्यमान के ऊपर क्या डिपेंड करेगा, क्या असर पड़ेगा, जल्दी से बताइएगा। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। देखिए अगर हम किसी वस्तु को आवेशित करते हैं तो वस्तु के ऊपर डिपेंड करेगा कि हम किस वस्तु को आवेशित कर रहे हैं। आ रही बात समझ में? तो ऐसे कंडीशन में इसका बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है द्रव्यमान। जैसे मानकर चलिए अगर हम मोम को आवेशित करते हैं, मोम के ऊपर आई मीन उसको पिघलाते हैं, तो पिघल के क्या होता है, कट जाएगा, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि हम किस वस्तु को आवेशित कर रहे हैं, ठीक है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो राइट आंसर हमारा होगा बढ़ या घट दोनों सकता है। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का रहा है कि सेल का विद्युत वाहक बल, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इसको कहते हैं, होता है। ये 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है वोल्ट मीटर से, आमीटर से, गैल्वेनोमीटर से या विभव मापी से। चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है, जल्दी से आंसर दीजिएगा। सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है वोल्ट मीटर से, आमीटर से, गैल्वेनोमीटर से या विभव मापी से। तो जो राइट आंसर होगा वो आपका विभव मापी होगा, ठीक है। सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है वो विभव मापी से मापा जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, क्लियर है। सेल का विद्युत वाहक बल मापा जाता है विभव मापी से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, एक आवेशित चालक की सतह से, जी हाँ, एक आवेशित चालक की सतह से, एक आवेशित चालक की सतह के किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होगा? ट्वेंटी वन, जल्दी से बताइएगा। एक आवेशित चालक की सतह के किसी बिंदु पर, ये 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, बोर्ड परीक्षा 2015 में ये पूछा गया क्वेश्चन है कि एक आवेशित चालक की सतह के किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है? शून्य होती है, सतह के लंबवत होती है, सतह के स्पर्शीय होती है, नन ऑफ these होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर क्या होगा? एक आवेशित चालक की सतह के किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है? सतह के सॉरी शून्य होती है, सतह के लंबवत होती है, सतह के स्पर्शीय होती है, none of these. Question number twenty one, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। तो ऐसे कंडीशन में जो होगा वो ट्वेंटी वन का राइट आंसर होगा बी। जी हाँ, एक आवेशित चालक की सतह के किसी बिंदु पर विद्युतीय क्षेत्र की तीव्रता सतह के लंबवत होती है, ये माना गया है, ठीक है। कब पूछा गया है? 2015 में पूछा गया है। क्लियर है माय डियर स्टूडेंट। आप हमारे ऐप के ऊपर कोर्स ज्वाइन कर सकते हो अगर आप स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हो, चाहे वो आपका इंग्लिश मीडियम हो, हिंदी मीडियम या सीबीएसई, कोई भी बच्चा ज्वाइन कर सकता है। इंग्लिश मीडियम के भी बच्चे हमारे पास अवेलेबल हैं, हमारे ऊपर हमारे पास टीचर अवेलेबल है काफ़ी सारे हैं, ठीक है। तो उसके लिए करना क्या है, Dream Classes का ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। वहाँ पे पैड कोर्स जो आपका लॉन्च हो, हो चुका है। हर एक कोर्स की वैलिडिटी तीन सौ पैंसठ दिन होती है मिनिमम, ठीक है। जो क्रैश कोर्स होगी उसकी वैलिडिटी सिक्स मंथ और जो कंप्लीट कोर्स होगी उसकी वैलिडिटी वन ईयर, ठीक है। फीस आपको स्क्रीन के ऊपर शो करते रहेगा, कर सकते हैं। ऐसे में अगर किसी बच्चा को पीडीएफ चाहिए व्हाट्सएप के थ्रू तो बच्चा हमारे Dream Classes से कांटेक्ट करेगा। आपको हेल्पलाइन नंबर कभी ना कभी हमारी वीडियो में शो करते रहता है बच्चों को, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में बच्चा संपर्क कर सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कि एक आवेशित चालक का क्षेत्र आवेश घनत्व, ये आपको एक सेकेंड, क्वेश्चन सही है ना? ठीक है, तो चार विकल्प है कि एक आवेशित चालक का क्षेत्र आवेश घनत्व सिग्मा है तो इसके पास विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा? सिग्मा बटे टू इप्सिलॉन नोट, सिग्मा बटे इप्सिलॉन नोट, टू सिग्मा बटे इप्सिलॉन नोट और सिग्मा बटे थ्री इप्सिलॉन नोट। इस क्वेश्चन की खासियत ये है कि अभी अभी 2017 में ये पूछा गया क्वेश्चन है कि एक आवेशित चालक का क्षेत्र आवेश घनत्व अगर सिग्मा है तो इसके पास विद्युत क्षेत्र का मान जो है वो कितना होगा। 22 नंबर क्वेश्चन, चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो रख कर रहा है। इस टॉपिक को हमने क्लास में भी पढ़ाया था, अच्छे तरीके से क्लियर करवा क्लियर करवाया था कि एक आवेशित चालक का क्षेत्र आवेश घनत्व अगर सिग्मा है तो इसके पास विद्युत क्षेत्र का मान जो होगा वो सिग्मा बटे two epsilon naught is the right answer. ठीक है डियर स्टूडेंट, सिग्मा बटे two epsilon naught is the right answer, इस चीज़ को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, और ये क्वेश्चन है कि लेंज का नियम संबंधित है आवेश से, द्रव्यमान से, ऊर्जा ऊर्जा से या संवेग के संरक्षण से। 2015 और 2016 दो बार ये प्रश्न पूछा गया है बोर्ड के एग्जाम में कि लेंज का नियम संबंधित है किससे, आवेश से, द्रव्यमान से, ऊर्जा से या संवेग के संरक्षण से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। लेंज का नियम संबंधित है किससे? Question number twenty three, A B C D. चलिए, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है C is the right answer. Lenz का नियम संबंधित है वो होगा ऊर्जा से, एनर्जी से। क्लियर है डियर स्टूडेंट, यहाँ तक बिल्कुल समझ में आ रहा है आप सभी को। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चंस हमारे हो चुके हैं, ये दूसरा क्लास हमारा चल रहा है। ठीक है, जब आपके एग्जाम्स नज़दीक आएंगे तो इन सभी वीडियोस का क्या करेंगे हम रिकॉर्डेड फॉर्मेट में लेकर सबको एक साथ ज्वाइन करके चार चार पाँच पाँच घंटे की क्लासेस लगवा देंगे। ठीक है, इससे क्या होगा कि 200 OBJECTIVE क्वेश्चन एक ही दिन आपको शो करेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, करें चुंबक के द्विध्रुव आघूर्ण एक कैसी राशि है, अदिश, सदिश, दोनों या नन ऑफ these. देखिए दोनों तो कभी पॉसिबल नहीं हो सकता है, या तो कोई अदिश होगा या तो कोई सदिश होगा, नहीं तो इस चीज़ को माइंड में बिल्कुल नहीं रखिएगा। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण और नन ऑफ these भी नहीं हो सकता क्योंकि अदिश या सदिश कुछ तो जरूर होगा जिसका दिशा है, या तो दिशा होगा या तो दिशा और परिमाण होगा। तो ऐसे कंडीशन में सी और डी तो बिल्कुल भी इग्नोर करके चलेंगे। अब हमें सीधे सीधे चयन करना है कि अदिश और सदिश, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा एक सदिश राशि है। ठीक है, चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण 2018 में पूछा गया सवाल है कि चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एक कैसी राशि है, तो चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण 2018 के सवाल का जो आंसर होगा ये एक सदिश राशि है। क्वेश्चन नंबर 25, और आज के क्लास का ये आखिरी क्वेश्चन होगा, आज के लाइव क्लास का ये दूसरा जो है, बाकी थर्ड में हम लोग करेंगे। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की जो दिशा होगी वो कैसी होगी? ए बी सी डी, दक्षिण से उत्तर, उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूरब, चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो करा है। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण की जो दिशा होगी, डिस्टेंस होगा, सॉरी दिशा जो डायरेक्शन होगा वो क्या होगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। तो पच्चीस का जो राइट आंसर होगा, क्योंकि चुंबक का भी यही है, आपको पता ही होगा कि दक्षिण से उत्तर की ओर होता है। तो आज की क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। उम्मीद है कि बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा आपको ये वीडियो। उम्मीद ये भी है कि आप इसको शेयर और लाइक भी कर दोगे मुझे बोलने से पहले, ठीक है। तो मिलते हैं अगले स्पेशल क्लास में। उम्मीद है कि इस वीडियो को मोर देन मोर बच्चों के साथ आप शेयर करोगे। आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम पे हमारा चैनल है Dream Classes के नाम से, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दी गई है, आप देख सकते हो एक एक कर करके क्लिक करके। हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Dream Classes के स्पेशल इस 200 OBJECTIVE QUESTIONS के सीरीज में। आज से हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 से शुरुआत करेंगे। 25 क्वेश्चन ऑलरेडी हो चुका है। उम्मीद है कि बिल्कुल ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर 26 जो आपको स्क्रीन पे शो कर रहा है, बिल्कुल समय वेस्ट ना करते हैं। इसको आप टेस्ट के रूप में भी मान सकते हैं, नहीं तो फिर जिन बच्चों को ये क्वेश्चंस नहीं आ रहा है क्योंकि एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ गया है, इसको आप अपनी कॉपी में डायरेक्टली नोट कर सकते हैं। प्रतिघात का मात्रक, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, ओम, महो, फैराडे, एम्पियर। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। प्रतिघात का मात्रक, क्वेश्चन नंबर 26, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। आ, मैं देख पा रहा हूँ बच्चे धीरे धीरे हमारे साथ जुड़ रहे हैं, भीड़ धीरे धीरे बढ़ रही है और उम्मीद है कि ये क्वेश्चंस इस बार बोर्ड के एग्ज़ाम में ज़्यादा उम्मीद है क्योंकि ये प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा गया है। चलिए जल्दी से बताइएगा प्रतिघात का मात्रक क्या होगा, ओम, महो, फैराडे या एम्पियर। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहे हैं। तो प्रतिघात का जो मात्रक होगा, मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा बच्चे ओम की ओर चल रहे हैं, तो ये जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा ओम होगा। जिसको लग रहा है कि हमें इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है वो बिल्कुल भी लेट नहीं करेगा, एक पेन और एक पेपर लेके बैठेगा और कॉपी में नोट करेगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर रख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 27, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक, टेस्ला, वेबर, ओम, एम्पियर। चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक होगा वो क्या होगा?
एक बार लाइक कर दीजिए, नीचे लाइक का बटन दिख रहा है ना, लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर अभी अब तक अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब दिख रहा है, अगर आपने कर दिया होगा तो ब्लैक कलर का शो करेगा, अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके नीचे बगल में घंटा का बटन होगा वो भी दबा दीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा Dream Classes को। चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा ही मात्रक, मैं देख पा रहा हूँ कि काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं फटाफट। चलिए मैं आंसर बताऊँ, करेक्ट आंसर इसका भी ए होगा, टेस्ला। ठीक है, इसका भी जो करेक्ट आंसर होगा वो टेस्ला ही होगा। सत्ताईस का भी करेक्ट आंसर ए होगा। अगले अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग एंट्री करते हैं। और अगला जो आपके स्क्रीन पर ये 2015, ये जो क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर 27, ये 2011 में पूछा गया क्वेश्चन था। ये आपको 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है और स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन इस तरह से है कि प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्गमूल औसत वर्गमान का जो रेशियो होगा वो कितना होगा। 2015 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये कि प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्गमूल औसत वर्गमान का जो रेशियो होगा वो कितना होगा। दो होगा, रूट टू होगा, वन बाई रूट टू होगा, वन बाई टू होगा। जल्दी से बताइएगा, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके स्क्रीन के ऊपर जो शो कर रहा है। जल्दी से आंसर कीजिएगा, फटाक फटाक आंसर कीजिएगा, बिल्कुल भी समय वेस्ट नहीं करना है। जल्दी से आंसर बताइएगा क्या होगा, जल्दी से फटाक फटाक आंसर बताइए कि प्रत्यावर्ती धारा के शिखर मान तथा वर्गमूल औसत मान का जो रेशियो होगा वो क्या होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो अट्ठाईस का बी होगा। जी हाँ, जी हाँ, इसका अट्ठाईस का जो करेक्ट आंसर होगा वो B is the right answer. हमारा अट्ठाईस का आंसर क्या होगा, वो बी होगा। आ, ये 2015 में पूछा गया क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 29, पांच विकल्प, सॉरी चार विकल्प आपके स्क्रीन पर, जल्दी से बताइएगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ये भी आपके स्क्रीन के ऊपर शो रहा है, शो कर रहा है कि एक समान वेग से चलायमान आवेश उत्पन्न करता है। कौन सा? अगर एक समान वेग से चलायमान आवेश जो है वो क्या क्या उत्पन्न कर सकता है? केवल चुंबकीय क्षेत्र, केवल विद्युतीय क्षेत्र, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र या नन ऑफ these. Question number चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जल्दी से आंसर दीजिएगा।
जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा। एक समान वेग से, एक समान वेग से चलायमान आवेश उत्पन्न करता है। केवल विद्युतीय क्षेत्र, केवल चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र या नन ऑफ these. चार विकल्प, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि एक समान वेग से चलायमान आवेश उत्पन्न करता है। चलिए, मैं देख पा रहा हूँ कि काफ़ी सारा आंसर इसका आ चुका है ऑलरेडी, और अब जो है हम इसका डायरेक्टली आंसर देंगे कि इस क्वेश्चन का जो डायरेक्ट आंसर होगा, आई मीन राइट आंसर जो होगा वो हमारा होगा केवल चुंबकीय क्षेत्र। उनतीस क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर हो चुका है। आज हमारा टारगेट जो है वो फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट करने का है, ठीक है, और उम्मीद है कि ये टारगेट हमारा आज पूरा हो जाएगा, ठीक है। बस आपका साथ चाहिए और आज के इस टारगेट को हम पूरा करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर <clears throat> हम लोग एंट्री करते हैं, ठीक है। विद्युत आवेश का क्वांटक जिसको E S U, E S U मात्रक में कितना होता है? <clears throat> विद्युत आवेश का क्वांटक ई एस यू मात्रक में कितना होगा? जल्दी से बताइएगा। विद्युत आवेश का जो क्वांटक होगा वो ई एस यू मात्रक में कितना होगा? <clears throat> विद्युत आवेश का क्वांटक ई एस यू मात्रक में कितना होता है? पहला ऑप्शन है four point seven eight into ten to the power minus ten, दूसरा है one point six into ten to the power minus nineteen, तीसरा है two point nine nine into ten to the power nine और चौथा है one minus one point six into ten to the power minus nineteen. चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, जल्दी से विकल्प का चयन करिए, क्या आपका राइट आंसर होगा? विद्युत आवेश का क्वांटक ई एस यू मात्रक में क्या होता है? क्या होगा इसका क्वांटक ई एस यू मात्रक में? जल्दी से बताइएगा क्या होगा इसका राइट आंसर। चलिए, मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे आंसर्स आ रहे हैं। तो तीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, विद्युत आवेश का क्वांटक ई एस यू मात्रक में जो होता है वो हमारा होता है ए। थर्टी का ए हमारा right answer four point seven eight into ten to the power minus ten is the right answer. Okay dear student, आगे क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि एम चुंबकीय आघूर्ण वाले छड़ दो छड़ चुंबक के दो समान टुकड़ों में तोड़ दिया जाता है तो प्रत्येक नए टुकड़े का चुंबकीय आघूर्ण कितना होगा? क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये हमारा। एम चुंबकीय आघूर्ण वाला एक छड़ है, उसको अगर हम दो समान टुकड़ों में बांट दें तो प्रत्येक टुकड़े का चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा? जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा।
जल्दी जल्दी से आंसर दीजिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रखा हुआ है ये। एम चुंबकीय आघूर्ण वाला छड़ है, इसको दो समान टुकड़ों में अगर हम काट देते हैं तो प्रत्येक नए टुकड़े का जो चुंबकीय आघूर्ण होगा वो क्या होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, जल्दी से बताइएगा। चलिए इसका जो आंसर होगा वो ऐसे कंडीशन में इसका जो चुंबकीय आघूर्ण होगा वो M by two is the right answer. इसका जो चुंबकीय आघूर्ण होगा वो एम बटे टू होगा। <clears throat> क्लियर है, क्या होगा dear student? M by two is the right answer. Thirty one का B is the right answer. Thirty two पर आते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर मैंने रखा है और आज हमारा जो टारगेट है वो फिफ्टी क्वेश्चन सॉल्व करने का है, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन है, एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात अचर होता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहे हैं। एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात जो होता है वो अचर होता है? जल्दी से बताइएगा क्या होगा इसका आंसर, क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्न एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात अचर होता है? चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, जल्दी से बताइएगा कौन हमारा राइट आंसर होगा। चलिए करेक्ट आंसर दें। तो एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात जो होता है वो अचर होता है? ऐसे कंडीशन में थर्टी टू का जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, कुल आवेश बटे विभव। देखिए अगर आपका एग्जाम नज़दीक आ चुका है और ऐसे कंडीशन में इन क्वेश्चंस को, इन OBJECTIVE को अगर आप इग्नोर करते हैं तो आगे चल के आप बहुत पछताइएगा। इसलिए मैं तो एडवाइस एडवाइस दूंगा बच्चों को कि वो हमारे क्वेश्चंस को इग्नोर ना करके, ठीक है, पढ़ाई पे ध्यान दें, तो आई थिंक बहुत कुछ सीख सकता है वो। और उम्मीद है कि आपके ये क्वेश्चन जो हैं वो इस बार के बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछे जाएँ, ठीक है, क्योंकि मैंने काफ़ी सारा कुछ देखने के बाद इस चीज़ को, आई मीन इन क्वेश्चंस को GUESS QUESTIONS के रूप में रखा है एक्सपीरियंस के आधार पे। एक आवेश, एक कूलाम आवेश जो है वो कितने ई एस यू के बराबर है? दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया क्वेश्चन है, स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है आपका कि एक कूलाम आवेश कितने ई एस यू के बराबर है। चार विकल्प आपके स्क्रीन पर शो कर रहा है, जल्दी से बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। चार विकल्प, एक कूलाम आवेश कितने ई एस यू के बराबर है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर हैं।
जल्दी से बताइएगा, एक कूलाम आवेश कितने ई एस यू के बराबर है? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। तो ऐसे कंडीशन में चार विकल्प हैं, three into ten to the power nine, nine into ten to the power nine, eight point eight five into ten to the power minus twelve and D जो होगा वो हमारा नन ऑफ these होगा। चार विकल्प आपके स्क्रीन पर। एक कूलाम आवेश जो है वो कितने ई एस यू के बराबर है? तो ऐसे कंडीशन में क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का जो राइट आंसर होगा वो हमारा ए होगा, three into ten to the power nine E S U के बराबर है। क्लियर है? कूलाम बल वो किस तरह के बल का उदाहरण है? केंद्रीय बल, विद्युत बल, बी ए और बी दोनों, none of these. Question number thirty four, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। मैं देख पा रहा हूँ फास्ट फास्ट इसका आंसर है और इसी तरह से आना भी चाहिए, ठीक है। कूलम्ब बल जो है वो किस तरह के बल का उदाहरण है? चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। कूलम्ब बल किस तरह के बल का उदाहरण है? केंद्रीय, विद्युत, बी ए और बी दोनों या नन ऑफ these. चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। कूलम्ब बल किस तरह के बल का उदाहरण है? जल्दी से बताइएगा, जल्दी से बताना है कि कूलम्ब बल किस तरह के बल का उदाहरण है। चलिए ऐसे कंडीशन में थर्टी फोर का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, ए और बी दोनों, कि कूलम्ब बल जो है, कूलम्ब बल जो है वो केंद्रीय और विद्युत दोनों बल का उदाहरण है, ठीक है। तो थर्टी फोर का जो राइट आंसर होगा वो हमारा सी होगा। आ रहा है मज़ा? एक बार लाइक कर दीजिए, नीचे लाइक का बटन दिख रहा है ना, लाइक जो आपको बटन दिख रहा है वो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए Dream Classes को। आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, टेलीग्राम पे हमारा चैनल है, Dream Classes के नाम से ही हमारा चैनल है, तो उस चैनल को बिल्कुल भी छोड़ के कहीं मत जाना है। टेलीग्राम के चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है टेलीग्राम पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव जो आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर्स पूछा गया क्वेश्चन है और यहाँ पे भी देखिए दिख रहा है कि ये दो हज़ार तेरह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो सॉरी, क्वेश्चन आपको इस तरह से पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, सॉरी थर्टी फाइव का, कि यदि गोले पर आवेश टेन माइक्रोकूलाम हो, टेन म्यूसी इसको हम कह सकते हैं कि गोले पर आवेश टेन म्यूसी या दस माइक्रोकूलाम हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो होगा वो कितना होगा? Thirty six pi into ten to the power four newton metre square per coulomb, thirty six pi into ten to the power minus four newton metre square per coulomb. तीसरा जो है वो thirty six pi into ten to the power six newton metre square per coulomb and D option is the thirty six pi into ten to the power minus six newton metre square per coulomb. चार विकल्प आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है, किसी एक विकल्प का चयन करना है। बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे सर आप पेपर पे पेन से क्यों लिखते हैं, टाइप क्यों नहीं करवाते हैं? हमने बोला हमारी टीम बहुत पुरानी है, हमें इसी में मज़ा आता है, जिसको टाइप करना है करने दीजिए, हम ऐसे ही पढ़ाएंगे, ठीक है। हाँ, चार विकल्प, थर्टी फाइव, चार विकल्प आपके स्क्रीन पर है। मैं आंसर दूं, आप बोलो तो मैं आंसर दूं, वरना मैं वेट करूंगा। डू फास्ट फास्ट, जल्दी से इसका आंसर दे दो माय डियर स्टूडेंट्स। आप सभी को काफ़ी अच्छा लग रहा है कि आप लोग हमारे साथ जुड़ते हो, ऐसे कर, इस तरह से पढ़ाई करते हो, ठीक है। हम्म, डू फास्ट फास्ट। यदि गोले पर आवेश टेन माइक्रोकूलाम्ब हो तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स, इलेक्ट्रिक फ्लक्स की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में थर्टी फोर का जो राइट आंसर होगा, थर्टी फोर का जो राइट आंसर होगा वो हमारा, एक सेकेंड, थर्टी फाइव हो गया ना, सॉरी, थर्टी फाइव का जो राइट आंसर वो हमारा ए होगा। Thirty six pi into ten to the power four newton metre square per coulomb is the right answer. Thirty five का जो राइट आंसर हो गया वो हमारा ए हो गया। चलिए thirty six, most V V I question, most V V I question, very very important question जो आपके स्क्रीन पे मैंने ऑलरेडी शो कर दिया है, ठीक है। थर्टी सिक्स जो आपके लिए वेरी वेरी अच्छा, जो आपके फ्रेंड्स वगैरह जो हैं वो अगले साल, क्योंकि अब तो एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ गया है ना, तो अगले साल भी अगर कोर्स ज्वाइन करते हैं तो उनको बोलिएगा ये Dream Classes के RAHUL सर का हेल्पलाइन नंबर है, यहाँ पे कांटेक्ट कर लेने के लिए। सर ने अगर एक बार में फ़ोन नहीं उठाया, दो बार में नहीं उठाया, तो तीसरी बार लगा लेंगे, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। नहीं तो एक व्हाट्सअप पर लिख के छोड़ देना है कि सर मुझे कोर्स ज्वाइन करनी है। Dream Classes का खुद का ऐप है, ऐप के ऊपर जो कोर्स हम ज्वाइन करवाते हैं वो बिल्कुल बेसिक से पढ़ाते हैं बच्चों को, ठीक है। तो आप अपने दोस्त वगैरह या किसी को भी बोल सकते हैं कोर्स ज्वाइन करने के लिए, ठीक है। अभी से कोर्स स्टार्ट है, आई मीन बच्चा अभी से, आज से चाहे तो आज से ही बैच को ज्वाइन कर सकता है, ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए मतलब एग्ज़ाम होगा ट्वेल्थ का फिर वो बच्चा ज्वाइन करेगा, नहीं। और ऑल ओवर सभी बोर्ड के लिए, Hindi medium, English medium, C B S E, U P, M P, Bihar, Gujarat, Haryana, जितना भी बोर्ड है सभी बोर्ड के लिए हम एक प्रॉपर बैच बनाते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि यहाँ पर आपके थ्रू मोर देन मोर, कम से कम जितने स्टूडेंट देख रहे हैं ना, एक एक स्टूडेंट एक एक बच्चा दे दीजिएगा, बस काफ़ी है आपके लिए। जितने बच्चे भी लाइव हैं ना इस लाइव क्लास में, कुछ नहीं करना, बस एक एक बच्चा आप अपने थ्रू Dream Classes के लर्निंग ऐप पर भेज दीजिए, कोर्स ज्वाइन करवा दीजिए, ठीक है। हिंदी, इंग्लिश सौ मार्क्स, सौ, अ, सभी के कोर्सेज वहाँ पे अवेलेबल हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का जो राइट आंसर होगा सबको पता है, पी वेक्टर गुने E vector is the right answer. Thirty six का ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं थर्टी सेवन, व्हीट स्टोन ब्रिज का उपयोग।
चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। व्हीटस्टोन ब्रिज नाम सुना ही होगा आपने, नहीं? कब पूछा गया? देखो साइड में दिख रहा है, 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है ये क्वेश्चन कि व्हीटस्टोन का ब्रिज, व्हीटस्टोन ब्रिज का जो उपयोग है वो कौन है? सिर्फ उच्च प्रतिरोध के मापन के लिए, सिर्फ निम्न प्रतिरोध के मापन के लिए, उच्च एवं निम्न दोनों प्रतिरोधों के मापन के लिए, या विभवांतर। विभवांतर बच्चों उसको कहते हैं जो दो विभवों के बीच का अंतर हो, नहीं? तो हिटस्टोन, व्हीटस्टोन ब्रिज का उपयोग जो है वो किसके लिए किया जाता है ये आपको बताना है। व्हीटस्टोन ब्रिज का उपयोग होता है सिर्फ उच्च प्रतिरोध के मापन के लिए, सिर्फ निम्न प्रतिरोध के मापन के लिए, उच्च एवं निम्न दोनों ही प्रतिरोधों के लिए, या विभवांतर के लिए। क्वेश्चन नंबर 37, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। तो जो राइट आंसर होगा वो 37 का वो हमारा होगा। चलिए मैं बता दूँ, बिल्कुल मैं देख पा रहा हूँ कि इतनी गति से इसका आंसर आ रहा है, इतनी गति से इसका आंसर आ रहा है कि बिल्कुल भी कोई डाउट है ही नहीं कि हमारा C is the right answer. बिल्कुल उच्च एवं निम्न दोनों प्रतिरोधों के मापन के लिए। और मैं बार-बार आपको बोल रहा हूँ कि अगर आपको लगे कि ये क्वेश्चन हमें नहीं पता है या कोई भी क्वेश्चन, तो एक पेन और एक पेपर लेकर बैठिए, उसका आंसर लिखिए। ठीक है dear student, okay my dear student, question number 37 पे आ जाइए हम लोग। Thirty seven, sorry thirty eight पे आ जाओ। एक स्टेट कुलाम जो है वो कितने कुलाम के बराबर है? चलो स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 38, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो कि एक स्टेट कुलाम जो है वो कितने कुलाम के बराबर होता है। जल्दी से बताइएगा, जल्दी जल्दी बता दो क्या आंसर होगा जी। मैं देख पा रहा हूँ बच्चे भीड़ जो है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, जल्दी से आंसर आने चाहिए सही सही। चलो मैं आंसर बताऊं कि एक स्टेट कुलाम जो होंगे वो कितने कुलाम के बराबर होगा। मैं देख पा रहा हूँ आंसर काफ़ी अच्छा आ रहा है। इसको आप जो है ना, इसको आप ये भी बोल सकते हो, ये भी बोल सकते हो, क्योंकि 38 है ना जी। One by three into ten to the power minus nine बोलो, नहीं नहीं, three into ten to the power nine. चलिए ये भी बोल सकते हैं और ये भी बोल सकते हैं, नहीं, क्योंकि ये माइनस जो है वो ऊपर जाएगा, जैसे one by three into ten to the power minus nine है तो तीन को ऊपर करेंगे तो three into ten to the power nine होगा ना। तो ऐसे कंडीशन में हमारा ए और डी दोनों आंसर होना चाहिए। तो ऑप्शन हमने सही से लिखवाया नहीं है, डोंट वरी, ठीक है। अगर लिखवाया जाए तो इसका जो आंसर होगा वो ए और डी दोनों होगा, क्योंकि three into one, one by three into ten to the power minus nine है, तो जब हम थ्री को ऊपर लेकर जाएंगे तो साइन चेंज हो जाएगा ना, ये तो आपको भी पता है, PHYSICS पढ़ रहे हो आप तो इतना तो एक्सपीरियंस होगा ही होगा। तो ऐसे कंडीशन में ए एंड डी दोनों हमारा राइट आंसर होगा। ओके माय डियर, चलो थर्टी एट का ए और डी दोनों। थर्टी नाइन आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है, दो हज़ार अठारह प्रीवियस ईयर पूछा गया क्वेश्चन है जी। किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है लंबाई के घटने से। अच्छा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, Dream Classes को। आपको नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ सभी के बैचेस स्टार्ट हो जाएगी इस बार से हमारे Dream Classes पर। किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है लंबाई घटने से, अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल बढ़ने से, तापमान बढ़ने से या नन ऑफ these. किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहे हैं। चलिए मैं आंसर बताऊं तो थर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट, ये किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध तभी बढ़ेगा जब हम इसकी लंबाई को घटाएंगे, यानी थर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ए हमारा, ए हमारा राइट आंसर होगा कि किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है लंबाई घटने से। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध बढ़ता है लंबाई, सॉरी, लंबाई घटने से। थर्टी नाइन हो गया। फोर्टी नंबर क्वेश्चन, किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का जो मान होगा, इप्सिलॉन नोट सिग्मा, सिग्मा बटे epsilon naught zero, epsilon naught by two. चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का मान, और मैं देख पा रहा हूँ इस क्वेश्चन का आंसर काफ़ी गति में आ रहा है जी, बिल्कुल ठीक है, काफ़ी गति में आ रहा है। किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का मान क्या होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन और बहुत मज़ा भी आने वाला है। उम्मीद है कि ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित होगा कि एक खोखला गोलाकार चालक रहेगा तो उसके अंदर जो है किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का मान होता है। जल्दी से बताइएगा।
जल्दी बताइएगा। किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का मान। देखिए जब चालक के भीतर जो है ना वो विद्युतीय तीव्रता तो होगा ही नहीं, तो करेक्ट आंसर हमारा सी हो गया। मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर ऑलरेडी दे रहे थे, सर सी होगा, सी होगा, सी होगा। जी हाँ बिल्कुल सी होगा। अच्छा आप टेलीग्राम का ऐप इंस्टॉल कर लो, ड्रीम क्लास, जैसे आपने Dream Classes का ऐप इंस्टॉल किया ना प्ले स्टोर से, वैसे ही सर्च करना टेलीग्राम। टेलीग्राम हो जाए ना, वहाँ पर सर्च का ऑप्शन आएगा इंस्टॉल करने के बाद टेलीग्राम को, वहाँ पर सर्च करिएगा ड्रीम स्पेस दीजिएगा, क्लासेस करिएगा, हमारा चैनल आ जाएगा। खोल के नीचे ज्वाइन पे क्लिक कर दीजिएगा। उससे क्या होगा ना, जब भी कोई क्लास होती है उसका नोटिफिकेशन वहाँ पे चला जाएगा। तो फोर्टी का C is the right answer. Forty one हमारे स्क्रीन के ऊपर शो भी कर रहा है। स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है, स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है, आई मीन स्थिर विद्युतीय क्षेत्र होता है, संरक्षी असंरक्षी, ठीक है, कहीं संरक्षी कहीं असंरक्षी, इनमें से कोई नहीं। चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। स्थिर विद्युतीय क्षेत्र होता है, संरक्षी असंरक्षी, कहीं संरक्षी कहीं असंरक्षी, नन ऑफ these. चलिए ये पूछा गया क्वेश्चन है, काफ़ी बार मैंने क्लास में भी करवा दिया था, इसलिए मैं इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा कि 41 का जो राइट आंसर होगा वो हमारा ए होगा, संरक्षी होता है। जी हाँ, 41 का जो राइट आंसर होगा वो हमारा संरक्षी इज़ द राइट आंसर. आगे बढ़े, बिल्कुल 42, विद्युत वाहक बल इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की बीमा जो होती है वो क्या होगी? Dimension of E M F, electromotive force, विद्युत वाहक बल। जल्दी जल्दी बताइएगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर रखा हुआ है। विद्युत वाहक बल की बीमा। तो जो 42 का जो राइट आंसर होगा, मैं देख पा रहा हूँ बच्चे आंसर दे रहे हैं, मैं डायरेक्टली आंसर पर टिक करता हूँ, वो हमारा डी होगा my dear, M L square T inverse three A inverse. बयालीस नंबर क्वेश्चन, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर हो गया। 43 पर आते हैं। विद्युत परिपथ में किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणितीय योग्य क्या होता है? ये काफ़ी बार पूछा गया है, मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा, इसलिए नहीं लूँगा क्योंकि काफ़ी बार पूछा गया और काफ़ी बार मैंने इस क्वेश्चन का डिस्कस भी कर दिया है। सीधे आप आंसर दो या मैं डायरेक्टली इस क्वेश्चन को हटाता हूँ आपके स्क्रीन के ऊपर से। चलिए मैं आंसर पर टिक करूँ। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, मैं देख पा रहा हूँ, देख पा रहा हूँ। विद्युत परिपथ में किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणितीय योग्य, बिल्कुल माय डियर स्टूडेंट शून्य होगा, बिल्कुल शून्य होगा। विद्युत परिपथ में किसी बिंदु पर सभी धाराओं का बीजगणितीय योग्य शून्य होता है, इसमें कोई शक नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 44, स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध, रेसिस्टेंट प्रतिरोध कितना? ये काफ़ी कंफ्यूजन क्वेश्चन है, काफ़ी बार बच्चे बोलते हैं, ठीक है, काफ़ी इस पर शिकायत भी आ चुकी है। मैं क्लियर करना चाहता हूँ जो रियल आंसर होगा उस पर, ठीक है, आई मीन जो करेक्ट आंसर होगा। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध कितना होता है, कितने ओम के बराबर होता है? तो मैं डायरेक्टली आंसर पे क्लिक करता हूँ क्योंकि ऑलरेडी ये क्वेश्चन काफ़ी बार हो चुका है एग्जाम में। पचास हज़ार ओम होगा जी, कोई कोई बच्चा दस हज़ार बोलता है, देख लो वो गलत बोल रहा है। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का विद्युत प्रतिरोध जो होता है वो फोर्टी फोर का ए हमारा राइट आंसर होगा, पचास हज़ार ओम। फोर्टी सिक्स की ओर अगर हम एंट्री करें, फोर्टी फाइव की ओर, ठीक है, तो शोषित विद्युत ऊर्जा, शोषित विद्युत ऊर्जा है विभवांतर के व्युत्क्रमानुपाती, विभवांतर के समानुपाती, विभवांतर के वर्ग के समानुपाती या none of these. Question number forty five, शोषित विद्युत ऊर्जा जो है वो कैसी होती है? शोषित विद्युत ऊर्जा 45, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 45 या क्वेश्चन नंबर 45 इसको भी बोल सकते हो। तो मैं डायरेक्टली आंसर करूं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है, देख लो आप स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, 2017 में पूछा गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सी होगा जी, विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होता है। क्वेश्चन नंबर 45 का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा हमारा राइट आंसर। 46 पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 है कि वन बटे two epsilon naught E square के विमीय सूत्र के समतुल्य बीमा की जो राशि होती है, 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है ना, ये 2018। One by two epsilon naught E square के बीमीय सूत्र के समतुल्य बीमा की जो राशि है वो कितनी होती है? ठीक है, बी स्क्वायर बटे two mu naught, one by two B square mu naught, B square mu naught square by two B, one by two B mu naught square. Question number forty six, चार विकल्प, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, छियालीस नंबर क्वेश्चन। और आज हम लोग फिफ्टी तक हम लोग टारगेट लेके चलेंगे बिल्कुल, ठीक है। फोर्टी सिक्स, चार विकल्प, तो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ए होगा, one by two epsilon naught E square के बीमीय सूत्र की जी समतुल्य बीमा की जो राशि होती है वो बी स्क्वायर बटे two mu naught is the right answer. Clear है, फोर्टी सिक्स का ए हमारा राइट आंसर होगा। चलिए फोर्टी सेवन की ओर हम लोग एंट्री करते हैं। ध्रुव प्रबलता, फोर्टी सेवन, ध्रुव प्रबलता का ऐसा ही मात्रक।
ए बी सी डी चार विकल्प, काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, ज़्यादा इस पर टाइम नहीं देंगे, तुरंत टिक लगाएंगे दस पाँच सेकंड के अंदर। चलिए मैं टिक करूँ जी, बिल्कुल टाइम देने का क्वेश्चन है नहीं। अगर जो, अगर इसमें कुछ दम रहता तो हम इस पर टिक लगाते, रुकते, समझाते, कुछ नहीं है। काफ़ी बार पूछा गया है, कम से कम दस बार इसके ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। फोर्टी सेवन का C is the right answer. Forty eight की ओर आते हैं हम लोग, एंट्री करते हैं। लॉरेंज बल की परिभाषा, इस पर भी ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे क्योंकि ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, पर फिर भी दीजिए, आपके ऊपर टाइम है, आपके पास टाइम है। लॉरेंज बल का परिकलन करने के लिए कौन सा फार्मूला यूज करेंगे? दो हज़ार अट्ठारह में क्वेश्चन पूछा गया है। F vector is equal to two into E vector plus V vector into V vector, और बिल्कुल टिक लगाएंगे फोर्टी एट के, A is the right answer. अड़तालीस का ए, इस पे भी टाइम देने की ज़रूरत नहीं कि डायनेमो की क्रियाविधि जो है किस सिद्धांत पर आधारित है, इस पे भी टाइम देने की ज़रूरत नहीं है। जल्दी से बताइएगा डायनेमो की क्रियाविधि निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है। तो फोर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा ए बी सी डी, क्या आंसर होगा जी फोर्टी नाइन का? जल्दी से बता दो फोर्टी नाइन का करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए फोर्टी नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट वो हमारा होगा बी होगा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। डायनेमो की क्रियाविधि निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? उनचास, तो करेक्ट आंसर होगा B is the right answer. क्या होगा? बी हमारा राइट आंसर होगा। और ये आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, फिफ्टी वन तक चलेगा। हाँ फिफ्टी, हाँ फिफ्टी, फिफ्टी, हाँ। अच्छा ये आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, टेलीग्राम आईडी Dream Classes के नाम पर है, हेल्पलाइन नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। अगर आपको नोट्स वगैरह परचेज़ करना हो, ठीक है, Hindi medium, English medium, eleven twelfth tenth, tenth और ट्वेल्थ तो एकदम एक सेकंड में मिलेगा, इलेवेंथ का भी बन के रेडी हो चुका है। तो आप हिंदी मीडियम से, चाहे वो आप कोई भी बोर्ड से क्यों ना पढ़ रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके, संपर्क करके आप अपने नोट्स को परचेज़ करवा सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, ठीक है। सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं Dream Classes का ऐप इंस्टॉल करके, Dream Classes सर्च करिएगा प्ले स्टोर में, हमारा ऐप शो कर जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी था नहीं, हाँ फिफ्टी, सॉरी। किसी विद्युत चुंबकीय विकिरण की ऊर्जा तेरह दशमलव दो केल्विन है, तो यह विकिरण जिस क्षेत्र से संबंधित है वह क्षेत्र कौन सा होगा? दृश्य विकिरण, एक्स किरण, पराबैंगनी, अवरक्त किरण। क्वेश्चन नंबर पचास, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है और मैं बिल्कुल टाइम नहीं दूंगा इस क्वेश्चन पे ज़्यादा, क्योंकि ये हो चुका क्वेश्चन है क्लास में काफ़ी बार और सबको पता है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, एक्स किरण होगा। और आज के क्लास का ये आखिरी क्वेश्चन, ठीक है। प्रतिरोध का मात्रक ओम महो फैराडे एम्पियर। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है।
तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा ए होगा कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। तो क्लास को यहीं पे रहने देते हैं। हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का Dream Classes में स्वागत है। और आज हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास को करने वाले हैं। हमारा जो टॉप 200, जी हाँ, टॉप 200 इंपॉर्टेंट OBJECTIVE QUESTION की ये चौथी क्लास है और बहुत ही मज़ेदार क्लास है। जब आपके एग्जाम्स एकदम नज़दीक आ जाएंगे तो सारे क्लासेस को हम एक में करके ये एक बड़ा सा क्लास मैराथन जिसको हम बोलते हैं उस तरह से चलाएंगे, याद रखिएगा। तो जल्दी जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाइए, जल्दी जल्दी से सभी स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ जाएंगे। काफ़ी स्पेशल क्लास होने वाली है। जल्दी से लाइक कर दीजिए, नीचे शेयर का बटन है, शेयर कर दीजिए। और अगर चैनल को Dream Classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी स्पेशल क्लास है, एग्ज़ाम से पहले ये क्लासेस करना, इन सभी क्लासेस को ज्वाइन करना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना बहुत पछताओगे अगर ये क्लासेस छूट गई तो, ठीक है। क्योंकि ये सभी प्रीवियस ईयर्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और उम्मीद है कि इस बार की बोर्ड परीक्षा के लिए ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलिए जुड़ गए हमारे साथ सभी लोग, स्टार्ट करें। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है हमारे क्वेश्चंस और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके स्क्रीन के ऊपर ये शो कर रहा है। ओके डियर, चलिए तो तीन क्लास हो चुकी है। चौथा क्लास क्वेश्चन नंबर बावन से हम शुरू करते हैं और स्क्रीन के ऊपर ये रहा कि तप्त तार एमीटर मापता है प्रत्यावर्ती धारा के किसको। ये 2016 में पूछा गया सवाल है। जल्दी जल्दी से, ये 2016 में पूछा गया सवाल है। जल्दी जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि तप्त तार एमीटर जो है वो मापता है प्रत्यावर्ती धारा के किसको, उच्चतम मान को, औसत मान को, मूल्य औसत वर्ग मान को, एंड नन ऑफ दीज। जल्दी जल्दी से इसका आंसर दीजिए। मैं देख पा रहा हूं कि काफ़ी सारे बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं धीरे धीरे। जल्दी जल्दी से, जल्दी जल्दी से, चलिए जल्दी जल्दी से हमारे साथ जुड़िए। मैं देख पा रहा हूं कि काफ़ी सारे बच्चे आ, हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसका आंसर दीजिए। तप्त तार एमीटर मापता है प्रत्यावर्ती धारा के किस मान को, उच्चतम मान को, औसत मान को, मुर्ग मूल्य औसत वर्ग मान को, नन ऑफ दी। चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। जैसा कि ये चार तीन क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, ये 2016 में पूछा गया था। तो चलिए इसका आंसर हम बताते हैं कि ये जो है वो आंसर होगा सी।
ठीक है, ये जो आंसर हो गया इसका करेक्ट आंसर हो गया सी की तप्त तार एमीटर मापता है मूल्य औसत वर्ग मान को। अगर, अगर आपने, अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं पता है तो इसको अपनी कॉपी में जरूर नोट, नोट करिएगा। जल्दी से, जल्दी से इस क्वेश्चन को कॉपी में नोट करिए। क्वेश्चन नंबर तिरपन की ओर चलते हैं हम लोग। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि एक उभयोत्तल लेंस जिसकी, जिसमें म्यू की जो वैल्यू है वो 1.5 है कि प्रत्येक तल की वक्रता त्रिज्या अगर 20 सेंटीमीटर हो तो लेंस की क्षमता कितने डायोप्टर होगी। ये 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि एक उभयोत्तल लेंस म्यू जो है वो 1.5 है जिसके प्रत्येक तल की त्रिज्या अगर 20 सेंटीमीटर है तो लेंस की क्षमता कैपेसिटी कितनी होगी। बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए ये। जल्दी से आंसर दीजिए, मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे हैं, ये थोड़ा सा न्यूमेरिकल आ गया है। जल्दी जल्दी से इसके आंसर दीजिए, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 53 करेक्ट आंसर, सॉरी 53, हाँ करेक्ट आंसर जो होगा वो 5 डायोप्टर होगा जी। 53 का पाँच आंसर, 5 डायोप्टर जो होगी एक उभयोत्तल लेंस जिसकी, जिसमें म्यू का मान 1.5 है, प्रत्येक तल की वक्रता त्रिज्या अगर 20 सेंटीमीटर हो तो लेंस की जो क्षमता होगी 5 डायोप्टर होगी। क्वेश्चन नंबर 54 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एफ ए एक्स फैक्स का फॉर्मूला, फैक्स का फुल फॉर्म आपसे पूछ रहा है जी। जल्दी से, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ कि फैक्स का फुल फॉर्म क्या होगा। Full access transmission, facsimile telegraphy या फैक्चुअल ऑटो एक्सेल या फीड ऑटो एक्सचेंज। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर हैं। फैक्स का अर्थ बताओ, फैक्स का जो अर्थ होगा वो क्या होगा, जल्दी जल्दी से इसके आंसर दीजिए। फैक्स का अर्थ full access transmission, facsimile telegraphy, factual auto exchange, जैसे करके चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। जल्दी से इसके आंसर्स बता दो कि फैक्स का फुल फॉर्म। मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं, काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं। जल्दी जल्दी से आंसर दे बताइए।
मैं देख पा रहा हूँ इसका आंसर काफ़ी हाई लेवल पर इसका आंसर आ रहा है कि सर इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा। बिल्कुल सही आंसर है, facsimile telegraphy is the right answer. ठीक है, फैक्सीमाइल टेलीग्राफी। क्वेश्चन नंबर चौवन का जो करेक्ट आंसर हो गया वो हमारा बी हो गया जी। पचपन नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पे रख रहे हैं। ये हमारी चौथी क्लास है टॉप 200 GUESS OBJECTIVE QUESTION की। जल्दी जल्दी से इसके आंसर्स दो। बहुत अच्छा क्वेश्चन सवाल आपके सामने रखा है कि समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या, प्रीवियस ईयर्स पूछा गया क्वेश्चन है। जैसा कि यहाँ पर तो 2011 ही है, लेकिन और भी शायद 16-17 में भी ये पूछा गया है। ठीक है, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होती है वो अनंत, शून्य, plus five centimetre, minus five centimetre, चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होती है वो कितनी होती है? समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या अनंत होगी, शून्य होगी, plus five centimetre, minus five centimetre. Question number fifty five, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होती है वो कितनी होती है? चार विकल्प। 55 नंबर क्वेश्चन का जल्दी से आंसर दीजिएगा। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है? अनंत, शून्य, plus five centimetre, minus five centimetre. Question number पचपन। चलिए मैं इसका आंसर दूं। इसका जो राइट आंसर होगा वो समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो होती है वो अनंत होती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 55 का जो पहला आंसर होगा जी, समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है? इसका आंसर क्या होगा? अनंत। चलिए क्वेश्चन नंबर 56 आपके स्क्रीन के ऊपर, आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि पतली झिल्ली को रंगीन दिखने का सबसे प्रमुख कारण क्या है? ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। पतली झिल्ली के रंगीन दिखने का सबसे प्रमुख कारण, जल्दी से आंसर दीजिएगा।
पतली झिल्ली के रंगीन दिखने का सबसे प्रमुख कारण, क्वेश्चन नंबर 56 स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। पतली झिल्ली के रंगीन दिखने का सबसे प्रमुख कारण व्यतिकरण, प्रकीर्णन, विवर्तन, ध्रुवण। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। जल्दी जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा। पतली झिल्ली के रंगीन दिखने का सबसे प्रमुख कारण। चलिए इसका जो आंसर होगा, चलिए तो इसका जो आंसर होगा पतली झिल्ली के रंगीन दिखने का कारण वो होगा प्रकाश का प्रकीर्णन। ठीक है, क्या होगा? ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? इसका जो करेक्ट आंसर है पतली झिल्ली के रंगीन दिखने का सबसे प्रमुख कारण प्रकीर्णन होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 57 पर हम लोग आते हैं और 57 नंबर क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के नज़रिए से देखा जाए कि आकाश तरंग का संचार किस पर आधारित है। 2009 और ये आपका 2018, दो बार पूछा गया क्वेश्चन है। आकाश तरंग का संचार आधारित है आयन मंडल के, आयन मंडल द्वारा परावर्तन पर, आयन मंडल द्वारा अवशोषण पर, आयन मंडल से संचरण पर, और चौथा विकल्प आपके ऊपर नन ऑफ दी। जल्दी से आंसर दीजिए, जल्दी जल्दी से इसका आंसर दीजिए। मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे एक्टिव हो चुके हैं और आंसर काफ़ी फास्ट फास्ट दे रहे हैं। जल्दी से आंसर दीजिए। आकाश तरंग का संचार आधारित है आयन मंडल द्वारा परावर्तन, अवशोषण, संचरण या नन ऑफ दी। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 57, जल्दी से आंसर दीजिएगा कि से 57 नंबर का जो करेक्ट आंसर क्या होगा। तो जो 57 का जो करेक्ट आंसर है कि आकाश तरंग का संचार आधारित है, उसका जो आंसर होगा वो होगा आयन मंडल द्वारा, चलिए जल्दी से आंसर दीजिए, आयन मंडल द्वारा परावर्तन पर। जल्दी से इसके आंसर दीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर, इसका जो आंसर हो गया आयन मंडल द्वारा परावर्तन पर। और क्वेश्चन नंबर 58 आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, 2018 सॉरी 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, यानी N A N D gate के लिए बूलीय व्यंजक का मान क्या हुआ। देखिए ये एक रिवीजन क्लास है आपके लिए, बहुत मज़ेदार क्लास है आपके लिए, समझ रहे हैं ना, क्योंकि OBJECTIVE का जो वैल्यू है इस बार आपको पता ही है, बताने की जरूरत नहीं है।
जल्दी से इसका आंसर दीजिए, जल्दी से इसका आंसर दीजिए कि इसका जो करेक्ट आंसर क्या होगा। N A N D gate का बुलिय व्यंजक क्या होगा? चार विकल्प, A dot B, A dot B, ऐसे कर करके चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। जल्दी से किसी एक विकल्प का चयन करिए, जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा इसका correct answer. N A N D gate के लिए बूलीय व्यंजक का जो मान होगा वो क्या होगा? चलिए मैं आंसर दूं, क्योंकि मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे आंसर्स आ चुके हैं और अब मुझे इसका आंसर बताना होगा कि N A N D gate के लिए बूलीय व्यंजक क्या होगा। रेडी फॉर द आंसर? अच्छा, नीचे लाइक का बटन है, दबा दीजिए एक बार सभी स्टूडेंट्स, एक बार लाइक का बटन और शेयर का भी बटन दबा दीजिए, लाइक एंड शेयर दबा दीजिए ताकि हम अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ सके और इसका आंसर भी बता सके। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए। जी हाँ, ये आपका करेक्ट आंसर हो गया। 58 का जो करेक्ट आंसर हो गया, इसका जो 58 का जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया ए। क्या हो गया हमारा? ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया N A N D gate के लिए बूलिय व्यंजक। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन के ऊपर रखते हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है जी। मोबिलिटी, मोबिलिटी की एसआई इकाई क्या होगी? एम्पियर गुने metre per newton, second per metre, metre per second into ampere या नन ऑफ दीज. ये चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। मोबिलिटी की एसआई इकाई क्या होगी? बहुत अच्छा सवाल है आपके लिए। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, बहुत अच्छा सवाल है ये आपके लिए कि मोबिलिटी की एसआई इकाई जो होगी वो क्या होगी। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। अगर आपको किसी भी तरह का नोट्स चाहिए तो आप यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, कॉल व्हाट्सअप दोनों कर सकते हैं। Nine tenth eleven twelfth competitive exam, किसी भी तरह का नोट्स चाहिए आप हमारे टीम को संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि इस बार जो है वो आपके banking, SSC, railway, defence line के भी क्लासेस स्टार्ट हो रहे हैं। जैसे ही आपका बोर्ड का एग्जाम खत्म होगा ना, आपकी क्लासेस शुरू हो जाएगी। ओके डियर स्टूडेंट्स, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग एंट्री करते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसका आंसर पहले मैं कर दूँ, सॉरी। इसका जो आंसर होगा 59 का, तो 59 का जो करेक्ट आंसर होगा वो ए होगा, ampere metre per newton, ampere metre per newton, ampere metre per newton चलिए 59 का जो करेक्ट आंसर होगा, मोबिलिटी की एसआई इकाई एम्पियर मीटर पर न्यूटन होगा। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 60 हम आपके स्क्रीन के ऊपर रख रहे हैं। डायोड का उपयोग करते हैं किस रूप में? एक प्रवर्धक की भांति, दोलित्र की भांति, दिष्टकारी की भांति या मॉड्यूलेटर की भांति? जल्दी से इसका आंसर बताइए, जल्दी से इसके आंसर्स बताइए, क्या होगा इसका आंसर। जल्दी से इसका आंसर बताइए कि डायोड का जो उपयोग करते हैं वो किस रूप से करते हैं? प्रवर्धक की भांति, दोलित्र की भांति या दिष्टकारी की भांति या मॉड्यूलेटर की भांति? चार विकल्प। क्वेश्चन नंबर 60, जल्दी से बताइए कि डायोड का उपयोग जो है वो हम करते हैं किस रूप से। जल्दी से इसका आंसर बताइएगा। चलिए मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे आंसर आ चुके हैं, मुझे इसका आंसर देना है कि डायोड का उपयोग जो है एक दिष्टकारी की भांति किया जाता है। ठीक है, डायोड का उपयोग जो है एक दिष्टकारी की भांति। तो हो गया इसका आंसर। 60 का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? वो हमारा सी होगा। 60 का जो करेक्ट आंसर होगा वो एक दिष्टकारी के रूप में किया जाता है। जल्दी से समझ में आ रहा है, इसके आंसर हो गए। अब आप लोग अब इकसठ नंबर क्वेश्चन आते हैं। पी प्रकार के अर्धचालक में आवेश वाहक कौन होता है? इलेक्ट्रॉन, बीबर, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। जल्दी से इसके आंसर दीजिए, क्या होगा? जल्दी से इसके आंसर दीजिए। पी प्रकार के अर्धचालक में जो आवेश वाहक होंगे वो कौन होंगे? इलेक्ट्रॉन, बीबर, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है जी। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि पी प्रकार के अर्धचालक में जो आवेश वाहक होंगे वो क्या होंगे। चलिए, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा फिफ्टी वन, सॉरी सिक्सटी वन का वो जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बीबर। पी प्रकार के अर्धचालक में आवेश वाहक जो होंगे वो बीबर होंगे। ठीक है, पी प्रकार के अर्धचालक में आवेश वाहक जो होंगे वो बीबर होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 62, जल्दी से आंसर बताओ। क्वेश्चन है इनमें से कौन आवेश रहित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर रखा गया है।
इनमें से कौन आवेश रहित है? अल्फा, बीटा, फोटॉन या प्रोटॉन? इनमें से कौन आवेश रहित है आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। बहुत अच्छा सवाल आपके स्क्रीन पे रखा हुआ है। इनमें से कौन आवेश रहित है जी? आवेश रहित, अल्फा, बीटा, फोटोन, प्रोटॉन। जल्दी से बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 62 का जो करेक्ट आंसर होगा, इनमें से कौन आवेश रहित है? मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे आंसर्स आ चुके हैं और ये जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा, फोटॉन कण। ठीक है, फोटॉन कण ये जो आपका क्या होगा, आवेश रहित होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 63 की ओर आते हैं। करा है दशमलव अंक पद्धति की संख्या 27 की द्विआधारी पद्धति में समतुल्य संख्या क्या है? जल्दी से इसके आंसर दीजिए, करेक्ट आंसर क्या होगा? दशमलव अंक पद्धति की संख्या 27 की द्विआधारी पद्धति में समतुल्य संख्या क्या होगी? जल्दी से इसके आंसर दो। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए, क्या होगा इसका जी करेक्ट आंसर, क्वेश्चन नंबर 63। तो ये काफ़ी बार मैंने टेस्ट में, ये काफ़ी बार टेस्ट में मैंने पूछ चुक, मैं पूछ चुका हूँ बच्चों को। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा 63 का वो है one one zero one one, one one zero one one, यानी 63 का जो करेक्ट आंसर वो है वो ए होगा। अब हम लोग 64 की ओर आते हैं और अगला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एन ओ आर। वो पहले N A N D gate था, ये एन ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक बताना है। ये 2016 में, यहाँ देखिए 2016 में पूछा गया सवाल है। ठीक है, जल्दी से आंसर दीजिए क्या होगा, जल्दी से इसके आंसर दीजिए क्या होगा। एन ओ आर गेट के लिए बूलीय व्यंजक क्या होगा right answer? N O R gate के लिए बूलीय व्यंजक, तो जो 64 का जो करेक्ट आंसर होगा, ये भी उतना हाईलाइटेड क्वेश्चन है, मतलब आई मीन हाईलाइटेड है सॉरी, ये 64 का जो करेक्ट आंसर जो होगा वो डी होगा।
जल्दी से बताइए, अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने रखूं तो अगला क्वेश्चन 65, 64 का जो करेक्ट आंसर है वो हमारा डी हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक हम आपके स्क्रीन पे रख चुके हैं कि वातावरण में किस सतह से रेडियो रेंज परावर्तित होती है। 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। वातावरण में किस सतह से रेडियो रेंज जो है वो परावर्तित होती है? आयनोस्फेयर से, मेजोस्फेयर से, क्रोमोस्फेयर से या नन ऑफ these? वातावरण में किस सतह से रेडियो वेज परावर्तित होती है? चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर रखा हुआ है, क्या होगा करेक्ट आंसर जल्दी से बताइएगा। जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा कि वातावरण में किस सतह से रेडियो रेज प्रभावित होती है या परावर्तित होती है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर 65 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आयनोस्फेयर से। जी हाँ, बहुत हाईलाइटेड क्वेश्चनों में से एक है आपका कि वातावरण में किस सतह से रेडियो रेंज परावर्तित होती है, तो करेक्ट आंसर जो होगा वो आयनोस्फेयर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको वी वी आई करिएगा अपनी कॉपी में लिखकर। चलिए अगला क्वेश्चन 66 कि किसी वस्तु पर आवेश की न्यूनतम मात्रा कम नहीं हो सकती है। ठीक है, किसी वस्तु पर आवेश की जो न्यूनतम मात्रा है कम नहीं हो सकती, किससे कम नहीं हो सकती है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb से, three point two into ten to the power minus nineteen coulomb से, या 4.8 point eight into ten to the power minus nineteen coulomb से, या एक कुलाम से। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। चलिए चार विकल्प, क्वेश्चन नंबर 66, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि किस वस्तु, किसी वस्तु पर आवेश की जो न्यूनतम वैल्यू है आ, वो कम नहीं हो सकती। जल्दी से बताइएगा। चलिए आंसर दे। चलिए अब इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सिक्सटी सिक्सटी सिक्स हो गया ना, तो सिक्सटी सिक्स का जो करेक्ट आंसर होगा वो ए होगा, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb से जो है इसकी वैल्यू कम नहीं होगी। ठीक है, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं। राशि वन पॉइंट सॉरी वन बटे फोर पाई इप्साइलन नोट का मान ज्ञात करना है जी, ये आपको इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, वन बटे फोर पाई इप्साइलन नोट। ठीक है, इसकी वैल्यू क्या होगी आपको बताना है। वन बटे फोर पाई इप्साइलन नोट की जो वैल्यू है वो क्या होगी, जल्दी से बताइएगा।
जल्दी से बताइएगा इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, जल्दी से बताइएगा। ये बहुत अच्छा सवाल है। वन, एक बटे फोर पाई इप्सिलॉन नोट की value, four pi epsilon naught नहीं, एक बटे one by four pi epsilon naught की वैल्यू क्या होगी? तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, ठीक है। मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे दे रहे हैं आंसर, ठीक है। चलिए, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो सिक्सटी सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ये ए नंबर होगा, nine into ten to the power newton metre square पर कूलम्ब स्क्वायर या कूलम्ब इनवर्स टू कह सकते हैं, ठीक है। ये आपका जो हो गया वो nine into ten to the power nine. बहुत अच्छा सवाल था ये। अब आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट रख रहे हैं, स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। चलिए अगला सवाल रखिए आपके स्क्रीन के ऊपर। क्वेश्चन है कि यदि दो आवेशों की मूल्य बिंदु से दूरी बढ़ा दी जाए तो आवेश के बीच विद्युतीय बल जो है वो क्या होगा? बहुत अच्छा सवाल है ये आपका। चलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा जल्दी से बताइएगा सभी स्टूडेंट्स, क्या होगा इसका आंसर? मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे दे रहे हैं इसका आंसर। तो 68 का जो राइट आंसर होगा डियर स्टूडेंट वो होगा आपका, बहुत अच्छा सवाल था ये, ये होगा कि बढ़ सकता है या घट सकता है, ये दोनों हो सकता है, ठीक है। क्लियर हो गया सभी को? तो ये क्वेश्चन 68 का जो था वो आंसर होगा बढ़ भी सकता है घट भी सकता है, कि किसी यदि दो आवेशों के मूल बिंदु से दूरी जो है बढ़ा दी जाए तो आवेश के आवेश के बीच का जो विद्युतीय बल है वो बढ़ भी सकता है घट भी सकता है। चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 69 आपके स्क्रीन के ऊपर रखा हुआ है कि यदि किसी दूरी पर अवस्थित दो आवेशित कण के बीच विद्युतीय बल F है तो उनके बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो विद्युतीय बल F का जो मान होगा वो कितना हो जाएगा? नहीं सॉरी, विद्युतीय बल का जो मान होगा वो कितना हो जाएगा?
चलिए जल्दी से इसका आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 69 का जो करेक्ट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट वो हो जाएगा आपका 69 का करेक्ट आंसर होगा चार, फोर एफ हो जाएगा। क्या होगा? फोर एफ हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। कि यदि किसी दूरी पर, किसी दूरी पर अवस्थित दो आवेशों के कण के बीच का जो विद्युतीय बल एफ है तो इनके बीच की दूरी आधी कर दी जाए तो विद्युतीय बल एफ जो होगा वो चार गुना यानी फोर एफ हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, एक फिगर आपके स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, कह रहा है दिए गए चित्र में यदि आवेश क्यू पर कुल प्रभावी बल जो है वो फोर्स है अगर शून्य हो तो capital Q by small Q का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, root two, two root two, one by two root two या one by root two. Dream classes का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर दीजिए प्ले स्टोर से, काफ़ी बढ़िया रहेगा आपके लिए और बहुत बेहतर होगा आपके एग्ज़ाम के लिए। वहाँ पे अगर आपका कोई भाई, आपका कोई बहन या आपका कोई दोस्त अगले साल एग्ज़ाम देगा, क्योंकि अब तो पेपर आ गया है, अगले साल कोई एग्ज़ाम देगा तो वो क्लास ज्वाइन कर सकता है। कंप्लीट कोर्स वहाँ पे आ चुका है Dream Classes के लर्निंग ऐप के ऊपर। ऐप को इंस्टॉल करिए, साइन इन करिए, स्टोर पे जाइए। स्टोर पे जाने के बाद जो कोर्स आपके लिए बेनिफिट हो, सॉरी बेनिफिशियल हो, वो उस कोर्स को आप खरीदिए, परचेज़ करिए, खुद से भी परचेज़ कर सकते हैं। नीचे बाई नाउ पर क्लिक करके आप आराम से उसको कर सकते हैं, ठीक है। तो दिए गए चित्र में यदि आवेश क्यू पर कुल प्रभावी बल शून्य हो तो capital Q by small Q का जो वैल्यू होगा, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा बी होगा, टू रूट टू। किसी भी प्रकार की दिक्कतें आएँ तो आप हमें व्हाट्सअप कॉल कर सकते हैं। वीडियो के नीचे कभी ना कभी कंटिन्यू हमारे हेल्पलाइन नंबर 6200733858 कंटिन्यू चलते रहता है, तो उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आज का क्लास यहीं पे रहने देते हैं। उम्मीद है कि काफ़ी समझ में आएगा। जब आपके सारे लेक्चर्स हो जाएंगे ना तो सभी को एक साथ इंक्लूड कर देंगे एग्जाम के टाइम, ठीक है। Bye bye, take care. Hello my dear students, एक बार फिर से Dream Classes में स्वागत है। और आज हम लोग शुरू करेंगे क्वेश्चन नंबर 71 से। टॉप 200 का ये स्पेशल सीरीज है, टॉप 200 OBJECTIVE QUESTIONS। अगर आप इनको अच्छे से सॉल्व कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं, तो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सेवेंटी टू एंड सेवेंटी थ्री पर अभी फोकस नहीं करेंगे, सीधे सीधे अभी हम लोग 71 से शुरू करते हैं। कहा गया है कि स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है वो किस नियम से दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 71, जैसा कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है कि स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है वो किस नियम से दिया गया है। और काफ़ी सारे बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो जल्दी से बताइए क्या इसका आंसर होगा।
बहुत ही स्पेशल टॉप 200 OBJECTIVE की ये क्लास है जिसमें हम लोग 71 तक पहुँच चुके हैं और उम्मीद है कि आपके एग्ज़ाम से पहले हम इस टॉप 200 स्पेशल क्लास को पूरा कर सकें। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये आपका कि स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है वो किस नियम से दिया गया। तो टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करते क्योंकि आपको मुझे पता है कि ये आपका एग्ज़ाम का टाइम है, तो हम कहेंगे कूलाम्ब के नियम से। बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, थोड़ा फास्ट फास्ट करवाएंगे। आ, कुछ आंसर क्या हो गया, स्थिर विद्युत आवेशों के बीच लगने वाला जो बल है वो कूलाम्ब के नियम से दिया गया है। अगर आपको नहीं पता है तो कॉपी में नोट कर लीजिए या अच्छे तरीके से रट लीजिए। 72 करें किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से, किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से बहुत दूर आर दूरी पर विद्युत विभव जो समानुपाती होता है वो किसका, आर का, वन बाई आर का, वन बाई आर स्क्वायर का, वन बाई आर क्यू का। क्वेश्चन नंबर 72, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है और हम लोग टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि आपके एग्जाम्स हैं। मैं आपको इधर आप देख पा रहे हो कि ये क्वेश्चन जो है ये आपको 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। ये कब का पूछा गया क्वेश्चन है, 2018, कि किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु से बहुत दूर आर दूरी पर विद्युतीय विभव जो होगा वो समानुपाती होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, जी हाँ, वन बाई आर स्क्वायर का होगा। ठीक है, 72 हो गया। 73, सॉरी 73 जो स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये जी। आवेश के पृष्ठ घनत्व का जो मात्रक होगा वो क्या होगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 73 कि आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक होता है coulomb per metre square, newton per metre inverse, sorry newton per metre, coulomb metre inverse, coulomb metre. ये 2019 सभी प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन आपको स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है क्योंकि इस बार जो है याद रखिएगा प्रीवियस ईयर्स प्रश्नों का जो है वो बोलबाला रहेगा। आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक होता है coulomb per metre square, coulomb newton per metre, coulomb metre inverse या कूलाम्ब मीटर। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 73 करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा कूलाम्ब पर मीटर स्क्वायर। बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, नोट करिएगा, नोट करिएगा कि आवेश के पृष्ठ घनत्व का मात्रक कूलाम्ब पर मीटर स्क्वायर होगा जी। Question number 73 correct answer A हो गया। जिस बच्चे को नहीं पता है वो अपनी कॉपी में नोट करेगा, वरना बाद में वो बच्चा बहुत पछताएगा। ठीक है, एग्जाम के बाद उसको लगेगा कि हमने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी। विद्युत क्षेत्र में किसी द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य डब्ल्यू बराबर बताना है।
बहुत हाईलाइटेड क्वेश्चन है, बहुत ही हल्का सवाल है। आपको टेलीग्राम पे सर्च करना है Dream Classes, अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो। हम सारे नोट्स जो है वो एक एक कर करके टेलीग्राम में डाल रहे हैं। वहाँ लगभग में साढ़े सात आठ हज़ार फॉलोअर्स हैं। Dream Classes, ठीक है, ये टेलीग्राम में सर्च करिएगा। प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लीजिए टेलीग्राम, वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा हमारे चैनल को। विद्युत क्षेत्र में किसी द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य डब्लू बराबर क्या होगा? चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। जल्दी से बताइएगा कि कौन, कौन सा आंसर आपके लिए सही होगा। तो चलिए 74 का जो राइट आंसर होगा डियर स्टूडेंट वो ए होगा। W is equal to M E into one minus cos theta is the right answer. 74 का करेक्ट आंसर क्या होगा कि किसी विद्युत क्षेत्र में किसी द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य डब्लू बराबर M E into one minus cos theta is the right answer. 75 पे आते हैं। 75 का जो क्वेश्चन नंबर है, 75 का जो क्वेश्चन है कि किसी अचालक पदार्थ को या किसी अचालक पदार्थ के गोले का आवेश, सॉरी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लैंग्वेज गलत पढ़ा, किसी अचालक पदार्थ के गोले को आवेश देने पर वह क्या होता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही हाईलाइटेड क्वेश्चन है कि किसी अचालक पदार्थ के गोले को आवेश देने पर वह क्या होता है, सतह पर वितरित होता है, सतह के अलावा अंदर भी वितरित होता है, केवल भीतर वितरित होता है, या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 75, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। किसी एक विकल्प का चयन करना है कि कौन सा विकल्प आपके स्क्रीन के, सॉरी आपके एग्जाम के लिए या इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा। मुझे टिक थोड़ा साइड में लगाना चाहिए था ताकि बच्चों को लगे कि ये क्वेश्चन नंबर 75 है। ओके माय डियर स्टूडेंट्स, आवाज़ थोड़ी सी धीरे निकल रही है क्योंकि आप समझ रहे हो <clears throat> काफ़ी सारे क्लासेस हो चुकी है तो थोड़ा हरासमेंट हो चुका है, पर फिर भी हम ना ही रुकेंगे ना ही झुकेंगे, बिल्कुल बढ़ते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे और आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा कर ही छोड़ेंगे। सवाल क्वेश्चन नंबर 75, किसी अचालक पदार्थ के गोले का आवेश, गोले को आवेश ऐसे होना चाहिए, गोले को आवेश देने पर वह सतह पर वितरित होगा, सतह के अलावा अंदर भी, केवल भीतर वितरित होगा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये कोई नहीं होगा। किसी अचालक पदार्थ के गोले पर आवेश देने पर जो है ना, उस पर आवेश प्रवाहित ही नहीं होगा, ठीक है, अंदर बाहर कहीं नहीं, क्योंकि वह पदार्थ कैसा है, वह अचालक है, तो उसको आवेश देने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो then correct answer is D is the right answer, कोई नहीं। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर छठ सेवेंटी सिक्स, बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वॉन्डिग्राफ जनित्र से प्राप्त होता है, वॉन्डिग्राफ जनित्र से प्राप्त होता है उच्च धारा, उच्च वोल्टता, उच्च शक्ति या उच्च धारिता।
वॉन्डी ग्राफ जनित्र से क्या प्राप्त होगा माय डियर स्टूडेंट? इसको शेयर जरूर करिएगा, नीचे लाइक का बटन है, अगर आपको मज़ा आ रहा है तब, नहीं मज़ा आ रहा है ना तो बिल्कुल मत शेयर करना। अगर आपको मज़ा आ रहा है तो इसको आप अपने व्हाट्सअप वगैरह पे कहीं पे भी शेयर कर सकते हो। और देखिए टेलीग्राम पे कोई भी बच्चा अपना ग्रुप बना सकता है, चाहे वो अगला साल या किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहा है। और इस बार तो हमारे चैनल Dream Classes के ऊपर जो है हमारा खुद का एक नया ऐप बन रहा है, उस ऐप का नाम है Dream Classes लाइव। उस ऐप के ऊपर क्या होगा कि आपके सभी बैचेस लाइव चलेंगे, nine, tenth, eleven, twelfth, banking, SSC, railway, NEET, JEE, सभी की क्लासेस होगी, डिफेंस लाइन, मेडिकल लाइन, सभी के अलग अलग टीचर इस बार हम अवेलेबल करवा रहे हैं विथ डिजिटल बोर्ड, ठीक है। तो ये काफ़ी सारी सुविधाएँ हमारे ऐप के ऊपर आने वाली है। सेवेंटी सिक्स का जल्दी से आंसर दीजिए। तो ड्री-, Dream Classes लाइव जो है इस ऐप को आप कुछ ही दिनों बाद इंस्टॉल कर सकते हैं, दस पंद्रह दिनों के बाद। ये अभी प्ले स्टोर पे शो नहीं कर रहा है, अगर ये वीडियो आप फरवरी के बाद देख रहे हो तो समझ जाना कि शो कर रहा है। ओके, Dream Classes तो हमारा अच्छा, LEARNING APP था, अब सर्च करना है क्या Dream Classes लाइव, समझ रहे हो ना। Dream Classes लाइव हमारा लर्निंग ऐप है जो नया लॉन्च हो रहा है। सेवेंटी सिक्स जो है इसका आंसर होगा उच्च वोल्टता। मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चों के आंसर्स आ रहे हैं, सही सही, बहुत अच्छा लग रहा है। चलो आगे बढ़ूँ। सेवेंटी सिक्स आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहे हैं, और सॉरी सेवेंटी सेवन। मैं इसको थोड़ा सा इधर घसकाता हूँ फिर पता चलेगा। ये दो हज़ार सोलह में, यहाँ देखो दो हज़ार सोलह में पूछा गया सवाल है, किसी आवेशित खो, गोलीय खोखले चालक के भीतर विद्युत तीव्रता जो होती है वो कितनी होती है। बहुत बहुत हल्का क्वेश्चन है जी, क्योंकि काफ़ी बार हो चुका है। किसी आवेशित गोलीय खोखले चालक के भीतर विद्युत तीव्रता जो होती है वो कैसी होती, अनंत होती है, शून्य होती, धनात्मक एवं एक से अधिक, या कोई नहीं। किसी आवेशित गोलीय खोखले चालक के भीतर विद्युत तीव्रता जो होती है वो कैसी होती है, अनंत, शून्य, धनात्मक एवं एक से अधिक, या कोई नहीं। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, चयन करना है किसी एक विकल्प का, जल्दी से बताना। किसी आवेशित गोलीय खोखले चालक के भीतर विद्युत तीव्रता जो होती है वो कैसी होती है। चलिए मैं करूं, इसका जो राइट आंसर वो क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका होगा सेवेंटी सेवन का बी। सबको पता है क्योंकि आंसर भी काफ़ी सारा आ चुका था कि सर शून्य होगा इसका राइट आंसर। ये एक फिगर बना दिया है हमने और आपको बताना है कि आर के किस मान के लिए धारा आई जो है महत्तम होगी। Question number seventy eight, R is equal to two, two capital R. चारों विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। प्रश्न कर रहा है कि आर के किस मान के लिए धारा जो है आई जो है वो महत्तम होगी, मैक्सिमम।
आर के किस मान के लिए धारा जो है वो महत्तम होती है? चलिए जल्दी से आंसर दीजिएगा कि आर के किस मान के लिए धारा जो है वो आई महत्तम होगी। चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है आपको। काफ़ी हरासमेंट हो चुकी है, इस कारण से थोड़ी आवाज़ जो है वो डाउन लग रही है, पर कोई बात नहीं, हमें तो पढ़ना है ना। बताइए क्या आंसर होगा। चलिए मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे इसका आंसर दे रहे हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, इसका जो क्वेश्चन नंबर 78 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी। ठीक है, क्लियर है? आर बाई एट। ओके, तो आर के किस मान के लिए धारा का जो मान होगा, धारा आई का जो मान होगा वो महत्तम होगा। तो बाई ऑप्शनल जो हमारा आंसर होगा 78 का डी होगा। 79 आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है कि किसी चालक के संवहन वेग वीडी तथा आरोपित विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर ई के बीच का जो रिलेशन होगा वो क्या होगा। ऑप्शन आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, मुझे बार-बार ऑप्शन बताने की जरूरत नहीं है, आप खुद भी देख सकते हो, राइट। बताइए कौन सा आंसर सही होगा जी। बहुत अच्छा सवाल है, किसी चालक के संवहन वेग तथा आरोपित विद्युत क्षेत्र, इन दोनों के बीच का जो रिलेशन होगा वो क्या होगा। वीडी समानुपाती होगा रूट ई का, वीडी समानुपाती होगा ई का, वीडी समानुपाती होगा ई स्क्वायर का, या वीडी जो है वो कांस्टेंट होगा। चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर। तो मैं देख पा रहा हूँ कि काफ़ी सारे आंसर आ चुके हैं, तो इस हिसाब से आपका जो राइट आंसर होगा ये question number 79 B, VD समानुपाती होगा ई का। क्लियर है यहाँ तक? अगला क्वेश्चन, प्रतिरोधकता का सही मात्रक। ये मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा क्योंकि ऑलरेडी ने ऑलरेडी हम इस क्वेश्चन का काफ़ी बार सॉल्यूशन कर चुके हैं। जी बिल्कुल सही बोल रहे हैं बच्चे, ओम मीटर। जैसे स्क्रीन पे आया आंसर शुरू हो गया, प्रतिरोधकता का ohm metre. Question number 81 screen के ऊपर फिर से शो, शो कर रहा है, ओम के नियम का सदिश रूप क्या होगा? आई वेक्टर गुने ई वेक्टर, आई वेक्टर गुने वी, सॉरी आई गुने वी, आर बराबर वी बाई आई और नन ऑफ these. ये 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। मैंने हर एक क्वेश्चन के बगल में लिख दिया है कि कौन सा पेपर में आपको कब पूछा गया है। तो देखिए दिख रहा है, सॉरी 11 में ये पूछा गया, मुझे लगा 17 में है।
क्वेश्चन नंबर 81 क्या होगा जी राइट आंसर? तो ऐसे कंडीशन में इसका जो राइट आंसर होगा वो ए होगा माय डियर स्टूडेंट। ओम के नियम का सदिश रूप जो होगा वो आई वेक्टर गुने E vector is the right answer. Clear हो गया। क्वेश्चन नंबर 82 स्क्रीन के ऊपर रखने जा रहे हैं, काफ़ी बार हो चुका है इसलिए इस पर भी ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे क्योंकि ये भी प्रश्न आपका जो है प्रीवियस ईयर्स 2015 में पूछा गया है। चुंबकशीलता की बीमा, चुंबकशीलता की बीमा क्या है? क्वेश्चन नंबर 82 स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। एक बार लाइक और शेयर कर दीजिएगा सभी जगह। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया Dream Classes को तो नीचे जो रेड कलर का दिख रहा है ना उस पर क्लिक करिए, वो ब्लैक हो जाएगा। अगर ऑलरेडी ब्लैक दिख रहा है तो इसका मतलब है कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, दोबारा करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर कर दिया तो उसके बगल में एक घंटा का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिएगा तो उससे क्या होगा ना कि जब भी हम वीडियो डालेंगे या लाइव आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन चल जाएगा फ़ोन के ऊपर, इसलिए सब्सक्राइब करवाया जाता है। सब्सक्राइब करवाने से करवाने से ऐसा नहीं कि हमें कुछ पैसा वैसा मिलने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो चुंबकशीलता की बीमा ऑलरेडी ये क्वेश्चन हो चुका है, आंसर होगा B M L T square I inverse two, 2015 में क्वेश्चन पूछा गया है। एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता कितनी होती है? चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, ए बी सी डी। एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता म्यू का मान बताइए, 2012 में पूछा गया पेपर, आई मीन क्वेश्चन है। एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता क्या होनी चाहिए? क्वेश्चन नंबर 83 आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है कि एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता म्यू जो होता है वो कितना होगा? Mu is greater than one, mu is greater than less than one, mu is equal to one and mu is equal to zero, zero and eighty three का जो राइट आंसर है, और बच्चे भी यही आंसर पर टिक कर रहे हैं ज़्यादा, ए। तिरासी का जो आंसर हो गया वो ए हो गया। आगे बढ़े, ओके माय डियर स्टूडेंट, अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की ओर आते हैं। निकेल क्या है? प्रतिचुंबकीय, अनुचुंबकीय, लौह चुंबकीय या नन ऑफ these? जल्दी से बताइएगा। निकेल किस तरह के पदार्थ का उदाहरण है? चलिए, तो इसका जो आंसर होगा मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी सारे बच्चे दे रहे हैं, इसका जो राइट आंसर होगा कि निकेल जो है एक लौह चुंबकीय पदार्थ है। 84 का सी आंसर होगा जी। क्लियर है? ओके। स्थायी चुंबक बनाने के लिए प्रयोग में लाना, लाते हैं किस, इसको बीबीआई करिए, कॉपी में नोट करिए अगर आपको नहीं पता है तो। ये इस बार के क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट करिए इस क्वेश्चन को बीबीआई। स्थायी चुंबक बनाने के लिए प्रयोग में लाते हैं स्टील का, नरम लोहा, तांबा या नन ऑफ these. जल्दी से बताइएगा, स्थायी चुंबक बनाने के लिए प्रयोग में लाते हैं हम चारों में से किस चीज़ का? क्वेश्चन नंबर 85। चलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा स्टील। स्थायी चुंबक बनाने के लिए प्रयोग में लाते हैं हम स्टील का। 85 का जो राइट आंसर है वो ए होगा। स्थायी चुंबक बनाने के लिए प्रयोग में लाते हैं स्टील का। 85 का राइट आंसर ए होगा। 86 की बात करें तो क्वेश्चन है कि निर्वात की चुंबकशीलता म्यू का मान बताइए जी। निर्वात की चुंबकशीलता म्यू का जो मान होता है वो कितना होता है? पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है four pi into ten to the power minus seven henry per metre. दूसरा है four pi into ten to the power minus nine henry per metre. तीसरा है four pi into ten to the power seven henry per metre. चौथा है four pi into ten to the power nine henry per metre, यानी दो माइनस में दो प्लस में। क्वेश्चन नंबर 86, जल्दी से आंसर बताइएगा क्या होगा। चलिए मैं देख पा रहा हूँ आंसर आ रहा है बहुत सारा, तो करेक्ट आंसर होगा B, four pi into ten to the power minus nine henry per metre. Clear है? चलो बिल्कुल क्लियर होगा मेरे हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 87, पार्थिव चुंबकत्व के लिए बी एच बाई बी बी का जो रेशियो होगा वो कितना होगा? चार विकल्प स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है, जल्दी से बताइएगा क्या आंसर होगा। फास्ट फास्ट आंसर दीजिए, मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी आंसर आ रहा है। ए बी सी डी, ए बी सी डी क्या आंसर होगा? चलिए इसका जो राइट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट वो आपका होगा बी, ठीक है। 87 का जो राइट आंसर है वो आपका बी होगा। 88 की ओर आते हैं। करें एक प्रत्यावर्ती धारा की शिखर वोल्टता अगर 440 वोल्ट हो तो इसकी आवासी वोल्टता कितनी होगी? 88 काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है, इसलिए इस पर ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। ओनली 10 सेकेंड आपके लिए रखा गया है। 2012 में शो कर रहा है, लेकिन और भी काफ़ी बार पूछा गया है। टेस्ट वगैरह में भी मैंने इसके बारे में काफ़ी बार जिक्र कर लिया था कि एक प्रत्यावर्ती धारा की शिखर वोल्टता अगर 440 वोल्ट हो तो इसकी आवासी वोल्टता कितनी होगी। तो जो करेक्ट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट वो होगा सी, 220 रूट टू वोल्ट। 88 का जो करेक्ट आंसर होगा वो सी होगा। 89 पर आते हैं कि चोक कुंडली का शक्ति गुणांक कितना होगा? 90 डिग्री, 0 डिग्री, 180 या 1। चोक कुंडली का शक्ति गुणांक कितने डिग्री के बराबर होगा जी? 89 नंबर क्वेश्चन, चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। चोक कुंडली का शक्ति गुणांक कितना डिग्री होगा? चोक कुंडली का शक्ति गुणांक जो होगा वो कितना डिग्री होगा? तो जो करेक्ट आंसर है वो होगा आपका बी, 0 डिग्री। चोक कुंडली का शक्ति गुणांक जो होगा वो 0 डिग्री होगा। क्वेश्चन नंबर 90, संधारित्र का शक्ति गुणांक बताइए। 91, 180 या 0। 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है, संधारित्र का शक्ति गुणांक। चलिए मैं आंसर पर सीधे आता हूँ क्योंकि ज़्यादा डिस्कस करने से समय बर्बाद होगा। इसका आंसर होगा डी, 0। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 91, एक विद्युत चुंबकीय तरंग में विक्षोभ है, केवल ई, ई और बी, केवल बी, कोई नहीं। एक विद्युत चुंबकीय तरंग में विक्षोभ क्या क्या होगा? केवल ई, ई और बी, केवल बी या इनमें से कोई नहीं। तो जो करेक्ट आंसर होगा माय डियर स्टूडेंट्स वो 91 का जो आंसर होना चाहिए मेरे हिसाब से सी होगा। हाँ ठीक, 91 का सी, ई और बी दोनों इज द राइट आंसर. 92, विद्युत चुंबकीय तरंग है, ये मैंने आपको जूम कर दिया, बताइए विद्युत चुंबकीय तरंग है अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ, प्रभावी, ठीक है, प्रगामी तरंग, सॉरी।
और none of these. Question number 92, ये तो आपको भी पता है कि या तो ए आंसर होगा या तो बी आंसर होगा, सी और डी की ओर तो क्योंकि तरंग है तो या तो अनुदैर्ध्य या तो अनुप्रस्थ होगा, तो ऐसे कंडीशन में 92 का जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, अनुप्रस्थ तरंग। ठीक है, okay my dear student. Question number 93 आपके स्क्रीन के ऊपर है कि विस्थापन धारा घनत्व का जो मात्रक है वो कितना होगा, आई I mean mean, क्या होगा, ampere metre inverse two ampere metre ohm joule. Question number 93 बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो विस्थापन जो होता है वो धारा घनत्व का मात्रक होगा एम्पियर पर मीटर, यानी राइट आंसर जो होगा वो 93 का ए होगा। क्लियर है, 93 का जो राइट आंसर है वो ए होगा। चुंबकीय क्षेत्र बी वेक्टर का ऊर्जा घनत्व क्या होगा जी, 94। ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, डायरेक्ट आपको इसका आंसर बताना है। अगर नहीं पता है तो अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि अब तो टाइम बिल्कुल बहुत कम बचा है, तो डायरेक्टली पढ़ना है, नहीं तो डायरेक्टली आंसर देना है। चुंबकीय क्षेत्र बी वेक्टर का ऊर्जा घनत्व कितना होता है, बी स्क्वायर बटे म्यू नोट, बी स्क्वायर बटे three mu naught, B, B square बटे two mu naught, B square बटे फोर म्यू नोट। तो डायरेक्टली आंसर पर टिक लगाते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 94 का जो आंसर होगा वो सी होगा, बी स्क्वायर बटे two mu naught, right answer. Okay, अपवर्तनांक सर्वाधिक है शीशे का, जल का, वायु का, हीरा का, सबको पता है, सबको पता है, टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है, हीरा का अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है, राइट। कांच के पूर्ण परावर्तन परावर्तक प्रिज्म का कोण होता है कितना, ये भी सबको पता है। कांच के पूर्ण परावर्तक प्रिज्म का जो एंगल होगा वो कितना होगा, सबको पता है कि ऐसे कंडीशन में 90 डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। कांच के पूर्ण परावर्तक प्रिज्म का कोण जो होता है वो 90 डिग्री होता है। 96 की ओर आते हैं, 97 सॉरी 6 हो गया ना, हाँ जी हाँ 6 हो गया। इंद्रधनुष बनने का सबसे प्रमुख कारण सबको पता है, बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, पर फिर भी जल्दी से बताइएगा। ए बी सी डी, विचलन वर्ण विक्षेपण दोनों कोई नहीं, सबको पता है कि दोनों हो सकता है, ये विचलन भी होता है वर्ण विक्षेपण भी होता है। तो इंद्रधनुष बनने का प्रमुख कारण प्रकाश का वर्ण विक्षेपण और विचलन। तो 97 का आंसर हो गया सी। अगर एक रहता कोई तो एक पर ही करते। तरंग का कालांतर फाई का जो पथांतर होता है वो डेल्टा एक्स से संबंध है किस रूप से? तरंग का कालांतर फाई जो है उसका पथांतर जो है वो डेल्टा एक्स से संबंध है किस रूप से? ए बी सी डी चार विकल्प आपके स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है। 98 जल्दी से बताइएगा क्या होगा राइट आंसर। वेट कर रहे हैं बिल्कुल आपका। Question number 98 A B C D. चलिए इसका आंसर होगा, इसका जो आंसर होगा वो होगा C, lambda by two pi phi हो गया। 99। मानव नेत्र की विभेदन क्षमता कितनी होती है जी? 99। मानव नेत्र की विभेदन क्षमता कितने मिनट की होती है? आंसर होगा डी इज द राइट. इसको वीवीआई करिएगा इस बार के एग्जाम के लिए, ठीक है, वीवीआई करिए, हो सकता है पूछ दे आपका। 99 का जो आंसर होगा डी होगा। तरंग व्यतिकरण में क्या होता है? यहाँ देखिए, अंततः ऊर्जा का क्षय, अंततः ऊर्जा का लाभ, ऊर्जा का पुनर्वितरण, कुछ नहीं कहा जा सकता। क्वेश्चन नंबर 100, चार विकल्प। तरंग व्यतिकरण में क्या होता है? वीवीआई करिए, इसको भी नोट करिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तरंग व्यतिकरण में। चलिए इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा 100 का सी आंसर, ऊर्जा का पुनर्वितरण, विवर, वितर, सॉरी, पुनर्वितरण होना चाहिए लिखा हुआ, ठीक है, पुनर्विवर्तन गलत लिखा हुआ है ये थोड़ा सा, ओके, पुनर्वितरण। Last question, question number 101, आज के लाइव टेस्ट का ये लास्ट क्वेश्चन, कि जब लाल शर्ट पर नीला प्रकाश, ठीक है, डालेंगे तो वह दिखाई देगा। जब लाल शर्ट पर नीला प्रकाश डालेंगे तो वह किस रंग का दिखाई देगा? जल्दी से बताइएगा। हाँ जी, लाल शर्ट पर नीला प्रकाश डालिएगा ना तो ये ऑटोमेटिकली काला हो जाएगा। आई होप कि अच्छा लगा होगा। नीचे सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा Dream Classes का, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं पर रहने देते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में।